नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा S C S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से जुलाई 2021 मंथ के सारे के सारे most important current affairs इस वीडियो में हम कवर कर लेंगे। Study for civil services का monthly current affairs का वीडियो है। चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है सभी व्यूअर्स का। आइए चलिए शुरू करते हैं। हमारे सेक्शनल current affair की शुरुआत होगी एग्रीमेंट से लद्दाख और सिक्किम के बीच समझौता हुआ है। अब इनकी अलग अलग एजेंसीज हैं, लेकिन बेसिकली एग्जाम में इतना डीप नहीं पूछते हैं। एग्जाम में कहेंगे लद्दाख और सिक्किम ने जुलाई 2021 में किस मद पर समझौता किया है। तो जैसे सिक्किम आप जानते हैं कि इंडिया फर्स्ट ऑर्गेनिक स्टेट है, तो ऑर्गेनिक स्टेट जो है लद्दाख भी बनना चाहता है 2025 तक। यहाँ पर एक योजना चल रही है जिसका नाम है परंपरागत कृषि विकास योजना और मिशन ऑर्गेनिक डेवलपमेंट इनिशिएटिव, जिसको शॉर्ट में MODI बोला जा रहा है। इसके कार्यान्वयन के लिए इन्होंने Sikkim state organic certification agency, जिसको शॉर्ट में सॉक्का आप बोल सकते हैं, इसके साथ इन्होंने समझौता किया है। तो मोटा मोटा क्या समझे आप कि सिक्किम जो है एक ऑर्गेनिक स्टेट है, इसकी एक एजेंसी है Sikkim state organic certification agency, जो सहयोग करेगी, जो एक इनिशिएटिव चल रहा है लद्दाख में परंपरागत कृषि का, जिसको शॉर्ट में मोडी बोलते हैं। तो इसका कार्यान्वयन करने में ये एजेंसी अगर सहयोग करेगी तो लद्दाख भी 2025 तक एक ऑर्गेनिक स्टेट बन जाएगा। सिंपल, नो रॉकेट साइंस। बढ़ते हैं आगे हम लोग। लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना के लिए समझौता हुआ है। लोअर अरुण जल विद्युत समझौता हम ये पहले भी वैसे बता चुके हैं, एक बार फिर से बता दे रहे हैं। एक्चुअली नेपाल में काठमांडू में छह सौ उन्यासी मेगावाट की एक जल विद्युत परियोजना है, जिसको कौन डेवलप करने वाला है? सतलज, हमारे यहाँ का सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड। ये जो है आ, कह सकते हैं काठमांडू में इस परियोजना को आ, रूप देगा, तो इसलिए समझौता हुआ है। एग्जाम में हमको कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं, इसमें बस सिंपली आपसे क्वेश्चन आएगा कि अरुण हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है इनमें से कौन इसको पूरा करने वाला है। हो सकता है नेपाल की एक दो एजेंसी का नाम दे दें, उसमें से आपको सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड को पहचानना है। ठीक है, ये पावर प्लांट जो है कहाँ पर लग रहा है? काठमांडू में। एस ई आर बी जो है, एस ई आर बी विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड इसको बोलते हैं। ये ministry of science and technology के अंतर्गत काम करती है। आप मुझे ये कमेंट करके बताइए कि जो एस ई आर बी है ये कैसा निकाय है, ठीक है, ये ऑटोनोमस बॉडी है, स्टैट्यूटरी है, क्या चीज़ है ये बताइए आप कमेंट करके। ठीक, इनकी एक नई इनिशिएटिव आई है, कई सारे इनिशिएटिव लाता रहता है रिसर्च के क्षेत्र में एस ई आर बी।
Fund for industrial research engagement ये करके लाया, जिसको शॉर्ट में फायर बोल रहे हैं। इसमें सहयोग किसका ले रहे हैं? इंटेल इंडिया का। बस इतना आपको इसमें ग्रेस्प करना है। ये हमारे उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर का इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ हो सकती है और इससे क्वेश्चन बनने की संभावना भी है। यहाँ पर आई ए एच ई की बात कर रहे हैं। आई ए एच ई क्या है? Indian academy for highway engineers. ये जो है मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज के अंतर्गत काम करती है। इन्होंने अभी university of New South Wales Australia के साथ एक समझौता किया है। क्यों समझौता किया है? Centre for advance transformation, centre for advance transportation technology and system, जिसको शॉर्ट में कार्ट्स बोल रहे हैं, इसको इस्टेब्लिश करना चाहते हैं। अब मेन पॉइंट यहाँ पर है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि ये कार्ट्स कहाँ पर इस्टेब्लिश करेंगे। इस्टेब्लिश कर रहे हैं नोएडा में। यही फैक्ट हमसे पूछेंगे कि बताइए ये जो Indian academy of highway engineers ने ऑस्ट्रेलिया के साथ ये कार्ट्स डेवलप करने के लिए समझौता किया है, ये कहाँ पर डेवलप किया जाएगा? तो इसका आंसर आपको लगाना होगा नोएडा। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी अब खादी पेंट के ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। खादी पेंट को लॉन्च भी उन्होंने किया था, ठीक है। और ये खादी पेंट जो है भारत में बना पहला और एकमात्र पेंट है, ध्यान रखिएगा। ये गाय के गोबर से बना है तो ऑर्गेनिक है एक तरीके से, ठीक। तो इसका संयंत्र अभी लगाया गया है Kumarappa national handmade paper institute जो है जयपुर में, वहाँ पर इसका मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाया गया है। और खादी ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं खादी नेचुरल पेंट के स्वयं नितिन गडकरी जी, ठीक। भारतीय भारोत्तोलक, महिला भारोत्तोलक Karnam Malleswari Sydney Olympic games जो हुए थे 2000 में, इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था इसमें गोल्ड। और इससे रिलेटेड एमपीपीसीएस ने क्वेश्चन पूछा है 25 जुलाई को जो पेपर हुआ था कि बताइए भारत में पहली महिला कौन है जिन्होंने इंडिविजुअल इवेंट में गोल्ड जीता था एक ओलंपिक में, तो सिडनी ओलंपिक्स में जीता था कर्णम मल्लेश्वरी ने। ये अभी क्या बन गई है? ये दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की प्रथम कुलपति बनी है, ठीक। कल्याण नारायण भट्टाचार्य जी ये अभी त्रिपुरा में नए लोकपाल बने हैं। अब आप पूछेंगे क्या सभी आ, मतलब स्टेट और यूटीज के लोकपाल आप याद रखेंगे? ऐसा नहीं है। लोकपाल जो नए बन रहे हैं खाली उन्हीं को हम शामिल करते हैं इसमें, पूरी लिस्ट आपको देखने की जरूरत नहीं है। अमिताभ कांत ये जो सीईओ हैं इस समय नीति आयोग के, इनका कार्यकाल और बढ़ा दिया गया। पिछले साल भी बढ़ाया गया था एक साल, अब फिर से बढ़ा दिया एक साल, तो ये तीस जून 2022 तक बने रहेंगे। अच्छा, अभी एमपीपीसीएस के पेपर ने पुराना फैक्ट पूछा कि बताइए कि पहले वाइस चेयरपर्सन कौन थे नीति आयोग के, उन्होंने पूछा, ठीक। तो मैं यहाँ पर एक फैक्ट लेके आया हूँ जो जनरली नहीं लिखा है बुक्स में कि पहले सीईओ कौन थे नीति आयोग के, तो ये थी सिंधुश्री खुल्लर। सिंधुश्री खुल्लर, इनका नाम याद रखिएगा, ठीक है। तो पुराना पुराना भी पूछ रहे हैं आजकल, तो नए के साथ पुराना भी एक बार ब्रशअप करना बहुत जरूरी है। ये दो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है। केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी बीजेपी से ये राज्यसभा के सदन के उपनेता बन गए हैं, यानी कि deputy leader of the house of Rajya Sabha, जिसको हम अपर हाउस बोलते हैं पार्लियामेंट का। और ये जो है पीयूष गोयल को इन्होंने रिप्लेस किया। पीयूष गोयल पहले जो है लीडर, मतलब डिप्टी लीडर थे, अब बन गए हैं लीडर ऑफ द राज्यसभा, ठीक है।
मतलब पीयूष गोयल आ गए हैं लीडर के पद पर, ये आ गए हैं डिप्टी लीडर के पद पर राज्यसभा में, ये आपको याद रखना है दोनों के नाम। विनय प्रकाश ये जो है ट्विटर के द्वारा जो अभी ये सब चीज़ें चल रही थी, ग्रीवेंस ऑफिसर जर्मी कैसल को उन्होंने बनाया, लेकिन रेजिडेंट शिकायत अधिकारी यानी कि निवासी शिकायत अधिकारी आरजीओ ये बने हैं भारत के पहले विनय प्रकाश, ठीक है। और वैसे भारत में शिकायत अधिकारी बनाया गया था जर्मी कैसल को, ठीक है, लेकिन ये जो है रेजिडेंट यानी जो यहीं पर रहेंगे भी, ठीक। उसके बाद वित्त मंत्रालय के संयुक्त सचिव जो हैं रश्मि रंजन दास, ये मेल पर्सन है, ध्यान रखिएगा। रश्मि रंजन दास ये संयुक्त राष्ट्र की कर समिति है, जो एक 25 मेंबर की कर समिति बनाई है संयुक्त राष्ट्र ने, उसमें ये शामिल किए गए हैं, भारत के मेंबर के तौर पर एकमात्र हैं जो शामिल किए गए हैं, इस वजह से इनका नाम एक बार देखिएगा। उसके बाद श्री मुकुल गोयल ये डीजीपी बन गए उत्तर प्रदेश के, हितेश चंद्र अवस्थी जी को उन्होंने रिप्लेस किया है। यूपी का अपॉइंटमेंट है, इस वजह से हम ध्यान रखेंगे, अदर स्टेट के सारे डीजीपी याद करने मत बैठ जाइएगा जो सिर्फ यूपी का एग्जाम देने जा रहे हैं। शेर बहादुर देउबा ये नेपाल के नए, नए प्रधानमंत्री, नेपाल के प्रधानमंत्री बन गए हाल में, ठीक है। उसके बाद सदन के नेता पीयूष गोयल जी बन चुके हैं, ये हमने बता दिया आपको। इन्होंने रिप्लेस किसको किया एक बार देख लीजिए, थावरचंद गहलोत का इन्होंने स्थान लिया था पीयूष गोयल जी ने, ठीक। उसके बाद पेड्रो कैस्टिलो ये पेरू के नए प्रेसिडेंट अभी बने हैं हाल में। बासवराज बोम्मई ये कर्नाटक के तेईसवें मुख्यमंत्री अभी नियुक्त हुए हैं। उसके बाद आईपीएस अधिकारी राकेश अस्थाना ये दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर बन गए हैं। रमेश नायर, रमेश नायर अमेरिका की संपत्ति सलाहकार कंपनी कोलियर्स इंडिया के भारतीय कारोबार के मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं। कोई ज़्यादा जरूरी नहीं है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। हमारा करंट अफेयर कई सारे लोग देखते हैं अलग अलग प्रदेशों से, तो जो मध्य प्रदेश से देख रहे हैं वो एक बार देख लीजिएगा इसको, ठीक है। इस वाली नियुक्ति को कोई गोवा से अगर देख रहा है तो झारखंड से अगर आप देख रहे हैं तो ये वाली नियुक्तियाँ आप देख लीजिएगा। हरियाणा वाले लोग भी एक बार देख लीजिएगा इसको। उत्तर प्रदेश वाले लोगों के लिए इस वाले पर्टिकुलर स्लाइड में कुछ ज़्यादा खास है नहीं, आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। कभी भी गवर्नर्स की ऐसे लिस्ट आज तक तो नहीं पूछी गई है, लेकिन फिर भी नई नियुक्तियाँ एक बार देखिएगा, ठीक है। आपके स्टेट में जहाँ गवर्नर बदले हैं आप देखिएगा इसको। ये नया कैबिनेट में स्क्रॉल करना जरूरी है, एक बार समझूंगा। एक डायरेक्टली पेपर में आपको क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, सब रटने हैं क्या, ऐसा नहीं करना है, ठीक। लेकिन जब भी अब नई परियोजना आएंगी, परियोजना को कोई अगर शिक्षा मंत्री लॉन्च कर रहा होगा तो आप पुराने का मतलब ना मतलब नाम ये मत बोल दिया करिएगा ऐसे, ठीक है। मान लीजिए कोई एजुकेशन मिनिस्टर्स की मीट हो रही किसी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में, तो आपको पता होना चाहिए कि भारत का एजुकेशन मिनिस्टर एक्चुअली है कौन, ठीक। पुराना वाले का ऑप्शन में दिया हो तो उसको टिक मत कर दीजिएगा, इस वजह से सिर्फ ये स्क्रॉल करना जरूरी है यहाँ पर, ठीक है। तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा आप। वैसे आ, मैं फिर से बता दूं आपको, वर्ड टू वर्ड नहीं याद करना है। इसका काम कहाँ पे पड़ता है आपको बताते हैं। अगर आपने bpsc का पिछले साल का पेपर दे, देखा होगा तो एक कल्चरल मीट हुई थी किसी ऑर्गेनाइजेशन की, शायद ब्रिक्स की हुई थी, उसमें पूछा था कौन गया था। अगर आपको पता है, पता होता कि उस समय जो है कल्चरल विभाग कौन से मंत्री देख रहे थे, तो आप उसमें टिक कर सकते थे आसानी से, ठीक है। तो इसको एक बार फिर से ऊपर से नीचे तक स्क्रॉल कर दे रहे हैं आप, इसमें जो है आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं इसका। पढ़ते हैं हम लोग आगे धीरे धीरे इसको स्क्रॉल करते हुए।
फिर ये राज्य मंत्री हैं, इनको भी एक बार देख लीजिएगा। श्रीपद यसो नाइक, प्रहलाद सिंह पटेल, फग्गन सिंह कुलस्ते, राव इंद्रजीत, जितेंद्र सिंह, अर्जुन राम मेघवाल, क्या क्या इनको पोर्टफोलियो मिले एक बार देखना है आपको, ठीक है। उसके बाद अवार्ड्स एंड ऑनर्स पे हम आ जाते हैं। इस महीने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स दिए गए हैं, इसको देखिए आप। सबसे पहले अर्थशास्त्र के लिए Humboldt research award, Humboldt research award मिला है भारतीय अर्थशास्त्री कौशिक बसु को, ठीक है। किसके द्वारा दिया जाता है? जर्मनी के हैमबर्ग में आ, ये बुसेरियस लॉ स्कूल के professor doctor Hans Bernd Schaefer करके हैं, ये ये अवार्ड देते हैं। इसमें करीब 100 अवार्डीज होते हैं, लेकिन हम खाली भारतीय मूल के व्यक्ति का नाम ध्यान रखेंगे, कौशिक बसु का। उसके बाद सर्वाधिक नवोन्मेष वाली यानी कि world's most innovative investment promotion agency का अवार्ड, मतलब इस कैटेगरी में सर्वाधिक नवोन्मेष वाली निवेश संवर्धन करने वाली एजेंसी की श्रेणी में पुरस्कार इन्वेस्ट इंडिया को मिला है ओसीओ ग्लोबल अवार्ड्स में, ओसीओ ग्लोबल अवार्ड्स में। टोक्यो ओलंपिक खेलों में ओलंपिक लॉरियल पुरस्कार ये मिला है मोहम्मद यूनिस को। मोहम्मद यूनिस जो है ये नोबल भी जीत चुके हैं। मोहम्मद यूनिस ये पुरस्कार 23 जुलाई को उद्घाटन समारोह के समय दिया गया था इनको टोक्यो में, ठीक है, लॉरियल पुरस्कार। उसके बाद फुकुओका ग्रैंड प्राइज फॉर 2021 ये पत्रकार पल्लागुम्मी साईनाथ को मिला है, ठीक है। इसमें दो अन्य श्रेणियां हैं, उसमें कुछ विदेशी लोगों को मिला है, इनका नाम लिख दिया मैंने लेकिन आएगा नहीं, आएगा अगर इस अवार्ड से नाम पूछने को तो इन्हीं का नाम आएगा, ठीक है। भारतीय मूल के जो है पी साईनाथ करके, ठीक। जापान के फुकुओका सिटी और फुकुओका सिटी इंटरनेशनल फाउंडेशन करके एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये पुरस्कार देता है पत्रकारों को। उसके बाद है कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार 2020 से मिला है उड़िया कवि डॉक्टर राजेंद्र किशोर पांडा को। ये कुवेंपु ट्रस्ट करके है, ये पुरस्कार इसको देती है। उसके बाद हम देखेंगे 2021 का Scripps national spelling bee competition. Spelling का कंपटीशन होता है, इसमें यंगस्टर्स पार्टिसिपेट करते हैं। इसमें एक अफ्रीकन बच्चे को ये पुरस्कार मिला है जिसका नाम है जेलिया एवेंट गार्ड, और ये जो एवेंट गार्ड है इस प्रतियोगिता में पिछले तिरानवे वर्षों के इतिहास में जीतने वाले पहले अफ्रीकन अमेरिकन प्रतियोगी बने हैं। जब कभी इंडिया से कोई जीतता है तब इसका नाम वैसे ज़्यादा जरूरी होता है, लेकिन इसमें तिरानवे साल के बाद किसी अफ्रीकन अमेरिकन प्रतियोगी ने जीता है तो इनका नाम एक बार देख लीजिएगा। अमेरिकन अफ्रीकन अमेरिकन ये किड है जेला एवांट गार्ड इनका नाम है। Air transport world 2021 airline of the year का पुरस्कार मिला है कोरियन एयर को, कोरिया के एयरलाइन है। उसके बाद differently abled sports person of the year पुरस्कार, differently abled sports person of the year पुरस्कार मिला है, ये पैरा एथलीट है, ठीक है, पैरा शटलर यानी ये बैडमिंटन खेलते हैं, प्रमोद भगत इनका नाम है। विराट कोहली फाउंडेशन और आरपीएसजी समूह द्वारा ये पुरस्कार शुरू किया गया था 2016 से करीब, और ये 2019 वाले के लिए पुरस्कार मिला है श्री प्रमोद भगत को।
उसके बाद हम देखेंगे बहरीन केरलिया समाज के द्वारा एक साहित्यिक पुरस्कार दिया जाता है, जो इस साल मिला है ओमचरी एन एन पिल्लाई को, ठीक है, Omchery N N Pillai. Commonwealth point of light award, point of light award जो है यूके का, यानी यूनाइटेड किंगडम द्वारा दिए जाने वाले सर्वोच्च पुरस्कारों में से एक है। हैदराबाद के एक ह्यूमैनिटेरियन हंगर कार्यकर्ता है, इनका नाम है सैयद उस्मान अजहर मखसूसी, इन्हें मिला है ये। उसके बाद जून 2021 माह के लिए ICC player of the month का अवार्ड मिला है सोफी एफलेस्टोन को, आ, मतलब महिला क्रिकेट में से, और डेवॉन कॉनवे ये न्यूजीलैंड के हैं, इनको पुरुष क्रिकेटरों में ये अवार्ड मिला है, ठीक है। जनवरी से इसी साल से ये अवार्ड दिए जाने शुरू हुए थे प्लेयर ऑफ द मंथ, तो एटलीस्ट इस साल के आप लोग जरूर देखते रहिए, हो सकता है एग्जाम में पूछ लें। उसके बाद यहाँ पर हम आ जाएंगे कान्स फिल्म फेस्टिवल में विजेताओं की सूची। इसमें तो कई कैटेगरी होती हैं फिल्म अवार्ड्स में, लेकिन हम मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली देखेंगे। पामी डियोर पुरस्कार सबसे बड़ा होता है कान फिल्म फेस्टिवल का। ये टाइटेन नामक फिल्म बनाने के लिए जो डायरेक्टर हैं जूलिया डुकर्नो, इन्हें मिला ये, ये फ्रांस से हैं। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार लेवस कैरेक्स को एनेट नामक फिल्म के लिए मिला है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री इसमें कान फिल्म फेस्टिवल में रही हैं रिनेट रेन्सवे, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता रहे हैं कॉलेब लॉन्ड्री जोन्स। तो जिनका इंग्लिश मीडियम है वो भी यहाँ पर देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। बढ़ते हैं हम लोग आगे। यूएनडीपी का इक्वेटर पुरस्कार आया है, काफी महत्वपूर्ण है। जब भी इक्वेटर पुरस्कार भारत के किसी संगठन को मिलता है तब तक पूछा गया है ये, वैसे तो जब विदेशी को संगठन को मिलता है तो नहीं पूछा जाता। दो भारतीय संगठनों को पुरस्कार मिला है, इनका नाम है पहले का अधिमलाई पंज गुडनैयर प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड और स्नेह कुंजा ट्रस्ट। अगर मैंने किसी नाम को गलत तरीके से प्रोनाउंस किया तो साउथ इंडियन छात्र अगर देख रहे हैं तो उसको माफ कर दीजिए, वैसे कोई नहीं देख रहा होगा साउथ इंडिया से, ठीक है। अधिमलाई पंज गुडनैयर प्रोड्यूसर कंपनी लिमिटेड और स्नेह कुंजा ट्रस्ट, ये दोनों हैं, इन दोनों को इक्वेटर पुरस्कार मिला है। यूएनडीपी का ये पुरस्कार काफी प्रतिष्ठित होता है। बढ़ते हैं आगे हम लोग। कांस 2021 में ऑयली डियोर करके एक पुरस्कार होता है, इंग्लिश में बोलते हैं उसको गोल्डन आई। गोल्डन आई पुरस्कार मिला है पायल कपाड़िया की एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है जिसका नाम है अ नाइट नोइंग नथिंग, ठीक है, a night no a night of knowing nothing. उसके बाद हम आ जाएंगे यहाँ पर मोहन बागान रत्न शिवाजी बनर्जी, इनको मिला है मरणोपरांत, ठीक है, ये फुटबॉल के क्षेत्र में दिया जाता है मोहन बागान क्लब के द्वारा। राष्ट्रीय महिला ऑनलाइन शतरंज चैंपियनशिप का खिलाफ का खिताब सॉरी ये मिला है दिल्ली की युवा खिलाड़ी वंतिका अग्रवाल को। उसके बाद राष्ट्रीय स्कॉच सिल्वर अवार्ड, राष्ट्रीय स्कॉच सिल्वर अवार्ड मिला है असम के कछार जिले की उपायुक्त जो हैं कीर्ति जल्ली करके, जो वहां पर डिप्टी कमिश्नर नियुक्त हैं, उन्हें अवार्ड मिला है। किस लिए मिला है? कछार डिस्ट्रिक्ट असम में पुष्टि निर्भर करके एक स्कीम है, पोषण पर निर्भर इसको बोलते हैं हम लोग नॉर्मल हिंदी में। इस परियोजना के इम्प्लीमेंटेशन के लिए स्कॉच अवार्ड इन्हें मिला है, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रीय आईसीटी अवार्ड आ चुके हैं 2018 के लिए, 2019 के लिए। देखिए नेशनल आईसीटी अवार्ड्स की अगर हम बात कर लें तो 2018 के लिए करीब इसमें 25 अवार्डीज हैं, 2019 के लिए 26 अवार्डीज हैं, 50 के नाम नहीं याद रखने, सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश से जिस टीचर को अवार्ड मिला है उनका नाम हमने लिखा है, फिरोज खान जी जो हैं उत्तर प्रदेश से, उन्हें अवार्ड मिला है 2018 के लिए, इनका नाम आप बस याद रखिएगा, ठीक है।
राष्ट्रीय सामुदायिक रेडियो पुरस्कार, ये नेशनल कम्युनिटी रेडियो अवार्ड जो है, ये कुछ रेडियो स्टेशन और उनके प्रोग्राम्स को दिए गए हैं। जैसे रेडियो विश्वास करके 90.8 एफएम का जो है सस्टेनेबल मॉडल अवार्ड्स श्रेणी में पहला पुरस्कार मिला है इनके रेडियो विश्वास कार्यक्रम को। उसके बाद थीमेटिक अवार्ड कैटेगरी में कोविड 19 के लिए एजुकेशन फॉर ऑल नामक थीम चलाई थी, तो दूसरा पुरस्कार इन्होंने जीता है 90.8 एफएम ने। तो इतना कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, बढ़ते हैं आगे हम लोग। उसके बाद बुक्स एंड ऑथर देखेंगे। Urdu poets and writers gems of gems of Deccan, ये लिखी है जे एस इफ्तिकार ने, ठीक। उसके बाद anomalies in law and justice, anomalies in law and justice पूर्व न्यायाधीश आर वी रविंद्रन ने लिखी है। और इस समय जो हमारे सी जी आई हैं, कितने नंबर के सी जी आई हैं पिछले बार बताया था हमने आपको, कमेंट करके बताइए। तो एन वी रमन करके हैं, इन्होंने इसका विमोचन किया, यानी इसको लॉन्च किया। उसके बाद योग सचित्र करके एक किताब लिखी है धर्मवीर सिंह महिदा ने। अगली किताब है the fourth lion essays for Gopal Krishna Gandhi, essays है यहाँ पर यानी कि निबंध, ठीक। उसके बाद वेणु माधव और गोविंदु श्रीनाथ राघवन ने लिखी है Nathuram Godse the true story of Gandhi's assassin, ये किताब लिखी है मुंबई के एक पत्रकार धवल कुलकर्णी ने। उसके बाद lady doctors the untold story of India's first women in medicine, यानी कि भारत की पहली महिला चिकित्सक रुक्माबाई राउत के बारे में कहानी लिखी है कविता राव ने। उसके बाद है the light of Asia, the light of Asia नामक किताब लिखी है जयराम रमेश ने, ठीक। उसके बाद द ग्रेट बिग लॉयन ये लिखी है क्राइसिस नाइट ने, ठीक है। उसके बाद आरएसएस बिल्डिंग थ्रू सेवा, ये किताब लिखी है बीजेपी लीडर सुधांशु मित्तल ने। इसकी अभी चाइनीज ट्रांसलेशन होने जा रही है, इस वजह से ये किताब फिर से न्यूज में है, आरएसएस बिल्डिंग थ्रू सेवा। उसके बाद bank with a soul Equitas, ये किताब लिखी है डॉक्टर सी के गैरियाली ने। उसके बाद द इंडिया स्टोरी, ये किताब लिखी है पूर्व आरबीआई के गवर्नर बिमल जलान ने, इसके पूछे जाने की काफी संभावना है। उसके बाद the stranger in the mirror, ये किताब लिखी है राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने, जिनकी कुछ पिक-, पिक्चरें हैं काफी फेमस, उनमें से एक है भाग मिल्खा भाग। उसके बाद है an ordinary life portrait of an, of a Indian generation, ये लिखी है पूर्व चुनाव आयुक्त अशोक लवासा ने, ठीक, अशोक लवासा। जुलाई मंथ में गोल्डन पर्यावरण पुरस्कार 2021 आ चुका है, गोल्ड मैन, सॉरी गोल्डन नहीं, तो इसमें छह पर्यावरणविद हैं, इनको ये अवार्ड मिला है, इनके नाम एक बार जरूर देख लीजिएगा आप। इस बार हालांकि किसी भारतीय को इस अवार्ड के लिए नहीं इन्होंने चुना है, लेकिन यहाँ पर इनके नाम एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। गलेरिया मोजिगा, ये कोमोटो मलावी जो कंट्री अफ्रीका वहाँ से हैं। फिर उसके बाद थाई वैन न्यूगन, ये वियतनाम से हैं। किमितो हिराता, ये जापान से हैं। और मयादा बिलाल बोस्निया, ये हर्जेगोविना, हर्जेगोविना कंट्री यूरोप से हैं। शेरॉन लेविंगले, ये आपके यूएस से हैं, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका से। उसके बाद लिज शिगाजे क्षुरे, ये हैं पेरू से।
ये अवार्डीज का नाम देखिए इंग्लिश मीडियम में भी लिखा है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बढ़ते हैं हम लोग आगे। इंपॉर्टेंट डेज में देख लेते हैं। सबसे पहला डे है चिकित्सक दिवस, ठीक है। चिकित्सक काफ़ी न्यूज़ में है, एक जुलाई को चिकित्सक दिवस मनाया जाता है, आपको पता होना चाहिए। जनसंख्या दिवस ये पूछा भी जा चुका है कई बार, क्योंकि हम हम जो ज्योग्राफी में ह्यूमन डेवलपमेंट वाला चैप्टर पढ़ते हैं उससे एसोसिएटेड भी है। उसके बाद विश्व मलाला दिवस ये बारह जुलाई को ये मनाया जाता है मलाला के नाम पर, मलाला यूसुफजई के नाम पर 2014 में जिन्होंने नोबेल जीता कैलाश सत्यार्थी के साथ संयुक्त रूप से। विश्व युवा कौशल दिवस ये 15 जुलाई को होता है। उसके बाद नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस ये 18 जुलाई को होता है। प्रसारण दिवस होता है 23 जुलाई को। आयकर दिवस होता है 24 जुलाई को, ठीक है। एक सौ इकसठवां आयकर दिवस मनाया गया था इस बार। उसके बाद कारगिल विजय दिवस जरूर आप याद रखिएगा 26 जुलाई को। उसके बाद केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल दिवस ये होता है सीआरपीएफ डे कुल मिलाकर के 27 जुलाई को। और विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस 28 जुलाई को।
डिफेंस से रिलेटेड न्यूज देखना यहाँ पर शुरू करते हैं। जुलाई 2021 में सबसे पहला है भारत का पहला स्वदेश निर्मित ड्रोन रक्षा गुंबद, यानी ड्रोन अटैक से जो हमको बचा सकता है, ड्रोन अटैक के लिए एक ढाल का काम करेगा वो। तो ये क्या है, इसका नाम इंद्रजाल रखा गया है। इसको बनाया किसने, हैदराबाद स्थित एक ग्रेन रोबोटिक्स करके है, उन्होंने बनाया है। इंडिया का पहला indigenously developed drone defence dome. वो पूछेंगे पेपर में कि व्हाट इज इंद्रजाल, तो इंद्रजाल है indigenously developed in India first drone defence dome, ठीक है। उसके बाद एस फाइव हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का परीक्षण ये जो है रूस में किया गया है। रशिया की टेक्निक है ये एस फोर हंड्रेड जो है पहले हुआ करती थी, एस फोर हंड्रेड जो है भारत ने भी खरीदा है रशिया से, ये एकदम लेटेस्ट है S five hundred. S five hundred ये क्या है, वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली, ठीक है। उसके बाद लेजर संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का परीक्षण जो है किया गया है दक्षिण पश्चिमी फ्रांस के अटलांटिक के पास। किसने किया है, फ्रांस ने। अब लेजर संचालित anti drone system, anti drone system यानी कि हवा में ही ड्रोन को मार गिराने वाला ये जो लेजर बेस्ड सिस्टम है, ये फ्रांस ने क्यों टेस्ट किया है, क्योंकि पेरिस ओलंपिक जो होने वाला है इस साल, जो टोक्यो में हुआ है 2020 में होना था, वैसे 2021 में हो रहा है कोरोना वायरस की वजह से। तो टोक्यो के बाद अब कहाँ पर होगा ओलंपिक 2024 वाला, पेरिस फ्रांस में। तो उसकी तैयारियों के लिए ये लोग देख रहे हैं कि अगर खेलों के दौरान अगर कोई ड्रोन से हमला करता है तो इनका जो लेजर है एंटी ड्रोन सिस्टम वो हवा में ही ड्रोन को डिस्ट्रॉय कर दे, ठीक। 2028 वाला ओलंपिक कहाँ पर प्रस्तावित है, ठीक, ये लॉस एंजल्स में होगा। 2032 वाले की भी डेट आ चुकी है, इस वीडियो में आपको बताई जाएगी, मतलब वेन्यू बता, बता दिया जाएगा आपको, डिक्लेयर हो चुका है। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, फिर भी हमने इसको लिया है। कैप्टन गुरजिंदर सिंह सूरी के युद्ध स्मारक का उद्घाटन यहाँ पर गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में हुआ था। गुरजिंदर सिंह सूरी के जन्म दिवस के अवसर पर जो है यहाँ पर एक स्मारक इनका बनाया गया है, ठीक है। ऑपरेशन बिरसा मुंडा के दौरान ये शहीद हुए थे उन्नीस सौ निन्यानवे में। उसके बाद राफेल ने sea breaker AI based missile का अनावरण किया है। इसराइल की जो कंपनी है राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम्स, इसने फिफ्थ जनरेशन की लंबी दूरी की एक मिसाइल जो है अभी लॉन्च करी है, उसका नाम है सी ब्रेकर, ठीक है, सी ब्रेकर। उसके बाद बी आर ओ यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने जो एक पुल बनाया है लद्दाख में, वो अभी समर्पित कर दिया है देश को।
क्यूंगम से लद्दाख में लेह लोमा रोड पर 50 मीटर लंबे पुल का उद्घाटन जो है किसने किया है? रक्षा मंत्री जी ने, राजनाथ सिंह जी ने, ठीक है, अट्ठाईस जून को इसका अनावरण किया गया था। इसको इंग्लिश वर्जन से देखना है, वो यहाँ से देख सकते हैं ऊपर वाली न्यूज़ का। भारतीय सैनिकों के लिए युद्ध स्मारक का उद्घाटन इटली में किया गया। तो इटली में हमारे जो आर्मी चीफ हैं एस एम एम नरवणे, ये पाँच से आठ जुलाई तक ब्रिटेन की यात्रा पर थे, ब्रिटेन और इटली में। इन्होंने वहाँ पर कैसिनो नामक शहर में इटली में भारतीय सेना स्मारक का उद्घाटन किया है, ठीक है, इटली में। तो ये पूछ सकते हैं कि कभी भारतीय स्मारक कभी कोई विदेश में स्थापित किया जाता है तो उस देश का नाम बहुत पूछा जाता है पेपर में। तो पूछेंगे कि अभी हाल ही में भारतीय सैनिकों का युद्ध स्मारक इनमें से किस देश में जो है अभी लगाया गया है, दिखाया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा इटली। और प्रॉपर शहर पूछ ले तो कैसिनो। दसवां पनडुब्बी रोधक युद्धक विमान जो है P eight I system. P eight I system जो है ये चीज़ क्या है, बस आपको ये पता होना चाहिए ये क्या है, पनडुब्बी रोधी युद्धक विमान। और इसको हमने किससे बाय किया है? बोइंग यानी अमेरिका की जो डिफेंस कंपनी है उससे हमने इसको बाय किया है, ठीक। स्पर्श सिस्टम, स्पर्श सिस्टम मतलब है कि पेंशन प्रशासन रक्षा के लिए प्रणाली, या भी एक इंटीग्रेटेड सिस्टम जो है सैनिकों की पेंशन या उनसे संबंधी मामलों के लिए किया गया लॉन्च स्पर्श सिस्टम। उसके बाद आगे देखेंगे I N S तबार जो हमारा नेवी शिप है और इटालियन सेना के बीच अभी मेडिटेरेनियन सी में हमने एक कह सकते हैं एक्सरसाइज की है। तो हमारे यहाँ से कौन सा जहाज गया था इटली के साथ एक्सरसाइज करने मेडिटेरेनियन सी में, ये पूछ सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा इंडियन नेवी शिप तबार। उसके बाद त्रिपक्षीय अभ्यास जो है टी टी एक्स हुआ था। टी टी एक्स में किसने पार्टिसिपेट किया? भारत, श्रीलंका और मालदीव ने, ठीक है, टी टी एक्स। उसके बाद स्कीइंग अभियान जो है आर्मेक्स 21 करके हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं में भारतीय सेना ने इसको आयोजित किया था। सिंपली ये, अब इसमें ज़्यादा डिटेल मत देखिएगा। ये जो स्कीइंग एक्सपीडिशन था आर्मेक्स, किसने किया? हमारी आर्मी ने, बस इतना आपको याद रखना है। प्रॉपर अगर कहाँ पे खत्म हुआ था अगर पूछे तो मालरी नाम की जगह है उत्तराखंड में, वहाँ पर। उसके बाद बीटा टाइटेनियम मिश्र धातु, बीटा टाइटेनियम में भी चर्चा में आया है। एरोनॉटिक्स के जो विशिष्ट पार्ट्स हैं उनको बनाने के लिए डीआरडीओ ने उच्च क्षमता वाला स्वदेशी बीटा टाइटेनियम मिश्र एलॉय जो है उसका प्रयोग करना शुरू किया है। ये डीआरडीओ ने भी इसका कॉन्सेप्ट हमको शो किया था, बस ये आपको याद रखना है। इसके बाद ये एक्सरसाइज है कटलस एक्सप्रेस। कटलस एक्सप्रेस कहाँ पर हुई है? केन्या में, ठीक, ये सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है। और भारत की तरफ से कौन से फ्रिगेट्स गए थे? I N S तलवार गया था यहाँ पर, ठीक है, बस इतना आपको याद रखना काफ़ी है। कोविड के बाद काफ़ी सारी obituaries हो रही हैं, लेकिन हम मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली देखेंगे जो पहले कभी न्यूज़ में रहे हैं, चर्चा में रहे हैं और जिनका निधन हुआ है उनको देखना चाहिए। जैसे भागीरथी अम्मा, भागीरथी अम्मा के बारे में 2019 करंट अफेयर में आपने पढ़ा होगा। Oldest women in India to take equivalent exam, यानी कि सबसे मतलब कह सकते हैं उम्र दराज महिला जिन्होंने परीक्षा दी थी 107 साल की एज में। उसके बाद दिलीप कुमार, मशहूर बॉलीवुड अभिनेता, सब जानते हैं इनको। उसके बाद जियोना शाना, जियोना शाना मिजोरम राज परिवार, मिजोरम राज्य में सबसे बड़े परिवार के मुखिया थे। उनके परिवार में करीब कितने शायद सत्तर से सत्तर प्लस लोग थे और वो उनका पूरा परिवार था जिसको वो पाल रहे थे। तो एक तरीके का रिकॉर्ड कह सकते हैं उनका था कि इतने बड़े परिवार के मुखिया का निधन हुआ था छिहत्तर साल की एज में मिजोरम में। गवर्नमेंट स्कीम काफ़ी सारी अब लॉन्च हो रही हैं, जैसे जैसे लॉकडाउन खुल रहा है। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना ये उत्तराखंड सरकार की है, सबसे पहली चीज़ याद रखनी है आपको, ठीक है। मुख्यमंत्री जो नए बने हैं उत्तराखंड के, उन्होंने इसको लॉन्च किया है और इसमें महिलाओं के लिए बेसिकली है, महिलाओं को महालक्ष्मी किट का वितरण इसमें किया जाएगा। महिला सशक्तिकरण से संबंधित स्कीम है। उसके बाद कृषि विविधीकरण योजना 2021 ये गुजरात सरकार की है, वहाँ के सीएम ने इसको लॉन्च किया। इसके तहत आदिवासी किसानों को उर्वरक बीज सहायता के रूप में जो है उर्वरक बीज वितरित किए जाएंगे। इकतीस करोड़ रुपए की उनकी परियोजना है। सीमेंट उद्योग में स्टैंडर्डाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए, वेस्ट को एलिमिनेट करने के लिए, क्वालिटी बढ़ाने के लिए सीमेंट की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डालमिया भारत समूह के सीएमडी पुनीत डालमिया की अध्यक्षता में एक 25 सदस्यीय विकास परिषद का गठन किया है। इसके हेड कौन है? पुनीत डालमिया, इनका नाम ध्यान रखिएगा। और भारत में सबसे ज़्यादा सीमेंट प्रोड्यूसिंग जो मतलब कह सकते हैं स्टेट है वो कौन सा है? मध्य प्रदेश है, ये भी याद रखिएगा आप, ठीक है, मध्य प्रदेश। उसके बाद राष्ट्रीय आयुष मिशन योजना ये केंद्र सरकार की है। अगले पाँच वर्षों तक इसको बढ़ा दिया गया है। राष्ट्रीय आयुष मिशन को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? इकतीस मार्च 2026 तक बढ़ा दिया है। ये डेट आपको याद रखनी है बस, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यही है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये इंग्लिश वर्जन भी यहाँ पर दिखा दिया है, कुछ लोगों की शिकायत रहती है कि इंग्लिश वर्जन पूरा नहीं दिखता है। Department of promotion of industries and internal trade ने अभी एक नाइन मेंबर का पैनल बनाया है, जिससे कुल मिलाकर इसका उद्देश्य क्या रहेगा? डिजिटल एकाधिकार यानी डिजिटल मोनोपोली को रोकने के लिए ये केंद्र सरकार ने क्रिएट किया है। इसमें काफ़ी सारे प्रबुद्ध लोग हैं जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल नंदन नीलेकणी इसमें शामिल हैं इन्फोसिस की तरफ से। अभी इसका कोई हेड ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया है, इस वजह से हमने इनका नाम नहीं लिखा है, ठीक। प्रोजेक्ट बोल्ड, ये खादी और ग्रामोद्योग आयोग यानी केवीआईसी की स्कीम है। इसके तहत मरुस्थलीकृत इलाकों में इन लोगों ने कुल मिलाकर के बांस के पौधे लगाने का एक अभियान चलाया था और एक ही दिन में सर्वाधिक बांस के पौधे लगाने का रिकॉर्ड भी बनाया था, Guinness book of world record में दर्ज हुआ ये बाकायदा, ठीक है। तो बोल्ड परियोजना किससे एसोसिएटेड है ये पूछेंगे तो इसका मतलब है कि इसका फुल फॉर्म है कुल मिलाकर bamboo oasis on land in drought, यानी लैंड इन ड्रॉट जहां पर है वहां पर बैम्बू लगाना, ठीक। कुल मिलाकर के इसको शुरू कहां से किया गया? उदयपुर जिले के निकल मांडवा के आदिवासी गाँव से, राजस्थान में। और इसको कौन कर रहा है? केवीआईसी। बस इतनी डिटेल काफी है। Stand up India scheme, stand up India scheme को बढ़ा दिया है 2025 तक, याद रखना है। डायरेक्टली पूछ सकते हैं, बिल्कुल संभावना भी है कि बताइए स्टैंड अप इंडिया स्कीम को किस वर्ष तक विस्तार दिया है, तो 2025 तक। इसको लॉन्च कब किया गया था? लॉन्च डेट पुरानी स्कीमों की काफ़ी पूछी जा रही है। गवर्नमेंट स्कीम का वीडियो जल्द हम लाने वाले हैं, जिसमें पिछले 30-40 साल की मोस्ट इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम को कवर करेंगे। 5 अप्रैल 2016 को लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करना और बेसिकली शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब और वुमेन बोरोवर्स हैं जो कि कोई ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट पर काम करने वाले हैं, उस, उसको प्रमोट करना, ठीक है, मतलब उसके लिए लोन देना कुल मिला करके। तो एक बार पूछा जा चुका है एनडीए के पेपर में कि किसको बेसिकली मिलता है स्टैंड अप इंडिया से, तो इसमें प्रायोरिटी किसको दी जाती है? शेड्यूल्ड कास्ट बोरोवर को, शेड्यूल्ड ट्राइब वाले को, वुमेन बोरोवर को। उसके बाद आदर्श स्मारक योजना, आदर्श स्मारक योजना वैसे केंद्र सरकार की है और जी किशन रेड्डी ने संसद को बताया था कि आदर्श स्मारक योजना के तहत गुंटूर जिले के नागार्जुन कोंडा में मौजूद स्मारकों को, श्री श्रीकाकुलम के सालीहुंडम में बौद्ध अवशेषों को और अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट में वीरभद्र मंदिर या लेपाक्षी मंदिर को आदर्श स्मारक के रूप में चुना गया है, ठीक है। इन सारों के नाम जरूर देख लीजिएगा आप। तो टूरिज्म के लिए इनका विकास किया जाएगा इन सभी स्थलों का। बढ़ते हैं आगे हम लोग। ऊर्जा दक्षता निर्माण 2021 की नई पहल अभी लॉन्च की गई है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के भाग के रूप में इसको लॉन्च किया गया है। कुल मिलाकर के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने इसको लॉन्च किया है। स्पोर्ट्स में काफ़ी सारे इवेंट हुए हैं। ओलंपिक में अभी नहीं पूरा डिटेल में बताऊंगा क्योंकि अभी मेडल बदल सकते हैं, ठीक है। अभी आशा करते हैं हम कुछ गोल्ड भी आएंगे। ओलंपिक का मैं भी थोड़ा सा ब्रीफ आपको कर दूंगा। ओलंपिक जब एकदम खत्म हो जाएंगे तो इसका पूरी पिक हम देंगे आपको, ठीक है। अभी और स्पोर्ट्स देखते हैं। भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम जो है जयपुर में बनने जा रहा है। सबसे बड़ा कहाँ पर है? अहमदाबाद गुजरात में, नरेंद्र मोदी स्टेडियम करके उसका नाम है, ठीक है। ये दूसरा बनेगा, ठीक।
ये जो स्पोर्ट्स current affairs के पूछे जाने की संभावना काफी ज्यादा है। अभिमन्यु मिश्रा का नाम ध्यान रखिएगा आप, ये भारतीय मूल के अमेरिकी बच्चे हैं, इनका नाम है अभिमन्यु मिश्रा। सबसे कम उम्र के शतरंज ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। बहुत साल से रिकॉर्ड चला आ रहा था, एक कोई सर्गे कार्जकिन करके रशिया का बच्चा है, उसके नाम अभी तक रिकॉर्ड था। बारह साल सात महीने का जिसने ग्रैंड मास्टर का ये आ, मतलब ये कुल मिलाकर के जिनको ग्रैंड मास्टर कहा गया था। उसके बाद अब ये बन गए हैं बारह साल चार महीने पच्चीस दिन के हमारे भारत की तरफ से अभिमन्यु मिश्रा। ठीक, पूछे जाने की काफ़ी संभावना है। सिल्वर लेक ओपन हुआ था, इसमें विजेता निहाल सरीन रहे थे भारत की तरफ से, दूसरे रहे थे रौनक सधवानी, ठीक है, तीसरे रहे थे Abhimanyu Pauranik. Bharat women's cricket team की तरफ से शेफाली वर्मा जो है, ब्रिस्टल में इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ जो मैच खेला था तो सभी प्रारूपों में जो हम कह सकते हैं डेब्यू करने वाली पहली महिला क्रिकेटर बनी थी, सबसे कम उम्र की, ठीक। तो इन्होंने टेस्ट में भी सबसे कम उम्र में पहला मैच खेला, वनडे में भी खेला, टी ट्वेंटी में भी खेला, कुल मिलाकर ये कहा जा रहा है, ठीक। तो शेफाली वर्मा तीनों ही फॉर्मेट में T twenty, test, one day cricket जो होते हैं तीन फॉर्मेट, उसमें पदार्पण करने वाली सबसे सबसे कम उम्र की महिला क्रिकेटर शेफाली वर्मा बनी है। उसके बाद टोक्यो ओलंपिक में भारत के ध्वजवाहक कौन रहेंगे, पूछ सकते हैं वनडे एग्जाम्स में, ध्वजवाहक रहेंगे मैरी कॉम और बजरंग पुनिया, ठीक, बजरंग पुनिया, मैरी कॉम। और इसमें दो दो इसलिए होते हैं, पहले एक ही होता था क्योंकि जेंडर इक्वलिटी दिखानी कुल मिलाकर के। तो इसमें तीन है कुल मिलाकर के, कप्तान मनप्रीत सिंह और मैरी कॉम जो है ये उद्घाटन समारोह में रहेंगे ध्वजवाहक, जो झंडा लेके चलेंगे, और जब समापन समारोह होगा तो उसमें बजरंग पुनिया चलेंगे, ठीक है, ये है कुल मिलाकर के। इंडियन वुमेन्स क्रिकेट टीम की कप्तान, पूर्व कप्तान बेसिकली अब नहीं है, मिताली राज जो है ये चार्लेट एडवर्ड्स को पछाड़ करके सभी प्रारूपों में अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेट में सर्वाधिक रन बनाने वाली महिला प्लेयर बन गई हैं, नाम ध्यान रखिएगा। और दूसरी सबसे अधिक मतलब कह सकते हैं, हम लोग कह सकते हैं दूसरी महिला क्रिकेटर बनी थी जिन्होंने दस हज़ार रन पूरे किए थे, ये भी याद रखिएगा। दस हज़ार रन सबसे पहले चार्लोट एडवर्ड्स ने पूरे किए थे, हालांकि रिटायर हो चुकी हैं अब, तो इनके रनों से आगे अब निकल चुकी हैं मिताली राज। जो क्रिकेट एक्सपर्ट्स हैं मेरी बात समझ पा रहे होंगे, ठीक है। जो नहीं क्रिकेट देखते हैं सबसे कुल मिलाकर एक बात ध्यान रखिए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेट में अब, अब सबसे ज़्यादा रन किसके हैं, मिताली राज के हैं, चार्लोट एडवर्ड्स के नहीं हैं। कोपा अमेरिका जो है अर्जेंटीना ने जीत लिया है लियोनेल मेसी की कप्तानी में, ठीक है, ब्राजील को हराया था इन्होंने फाइनल में। उसके बाद मरियप्पन थंगवेलु, आप जानते हैं ओलंपिक के बाद पैरालंपिक होगा, तो ये पैराथलीट है मरियप्पन थंगवेलु, ये भारत की तरफ से ध्वजवाहक रहेंगे पैरालंपिक में 24 अगस्त से जो टोक्यो में शुरू होगा। आईएसएसएफ विश्व कप शूटिंग में स्वर्ण पदक किसने जीता है, राही सरनोबत ने, ठीक, राही सरनोबत। उसके बाद यूरो 2020 का गोल्डन बूट इस साल किसे मिला है, पुर्तगाल के खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। पुरुषों की 400 मीटर दौड़ में विश्व रिकॉर्ड बना दिया है नॉर्वे के एथलीट कॉर्स्टन वॉरहोम्स ने, ठीक, इनका नाम जरूर ध्यान रखिएगा। किसका रिकॉर्ड तोड़ा है अगर ये ना भी ध्यान रहे तो, लेकिन जिसने रिकॉर्ड बनाया है उसका नाम जरूर ध्यान रखिएगा।
महिला एशियाई कप 2022 फुटबॉल वाला जो है ये कहाँ पर होगा? पुणे के बालेवाड़ी के शिव छत्रपति स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में, ठीक है। उसके बाद विंबलडन जूनियर पुरुष चैंपियनशिप में समीर बनर्जी ने फाइनल में अमेरिका के एक प्लेयर को हरा करके विंबलडन जूनियर पुरुष चैंपियनशिप का खिताब जीता है। ध्यान रखिएगा, विंबलडन ग्रैंड स्लैम नहीं है, ये विंबलडन जूनियर पुरुष चैंपियनशिप है। किसने जीती है? समीर बनर्जी ने, भारत की तरफ से। आगे बढ़ते हैं, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्री किसने जीती है? मैक्स वर्स्टैपन ने। जेम्स एंडरसन जो है एक हज़ार रन, एक हज़ार रन नहीं, एक हज़ार विकेट पूरे करने वाले पहले क्रिकेटर बने हैं जिन्होंने प्रथम श्रेणी क्रिकेट में, ध्यान रखिएगा इंटरनेशनल में नहीं, फर्स्ट क्लास क्रिकेट में, प्रथम श्रेणी क्रिकेट में एक हज़ार रन पूरे किए हैं, ठीक। तो पहले नहीं है जिन्होंने एक हज़ार पूरे किए, ते, तेरहवें हैं कुल मिलाकर के, इंग्लैंड के पहले हैं, ठीक। उसके बाद विंबलडन, विंबलडन ग्रैंड स्लैम किसने जीता है? नोवाक जोकोविच ने, जो कि सर्बिया से हैं। हराया किसको है? हराया है इन्होंने मैटियो बेरेटिनी को, ठीक। उसके बाद महिला एकल भी देखना जरूरी होता है, एशले बार्टी ने जीता है। हराया किसको था? कैरोलिना प्लिस्कोवा को, नाम ध्यान रखिएगा। उसके बाद खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022, हरियाणा सरकार जो है फरवरी 2022 में इसकी मेजबानी करने वाली है। वैसे तो 2021 में होना था नवंबर में, लेकिन कोविड की वजह से नहीं हो पाया, तो अभी ये होगा कुल मिलाकर के इस साल। हरियाणा होस्ट कर रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022। हरियाणा pcs वाले जो एग्जाम देने जा रहे हैं 12 तारीख को, ये एक बार देखिएगा। उसके बाद विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप प्रिया मलिक ने जीता है। 17 वर्ष से कम उम्र के आ, मतलब ये प्लेयर्स एथलीट्स का गेम होता है, ध्यान रखिएगा। गोल्ड मेडल इन्होंने जीता था और कुछ लोग जो है ट्वीट करने लगे थे कि टोक्यो में इन्होंने जीत लिया, तो ये थोड़ा सा मतलब हास्यास्पद बात हुई थी। उसके बाद मीराबाई चानू ने भारोत्तोलन में स्वर्ण पदक, सॉरी सिल्वर मेडल रजत जीता है। ये सभी को पता है, किसी को बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन आयोग वो चीज़ पूछता है जो ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते हैं। तो इसमें पूछेंगे कि जो है इस इवेंट में मीराबाई चानू ने जो है सिल्वर जीता था, गोल्ड किसने जीता, ये कोई बता सकता है कमेंट करके, बताइए गोल्ड किसने जीता था मीराबाई चानू के इवेंट में। उसके बाद विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप 2026, इसका होस्ट कौन होगा? भारत होगा, तो ये जरूरी है ध्यान रखना। 2026 का जो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप होगी उसको होस्ट करेगा इंडिया। उसके बाद ए I F F पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर, ये किसको दिया गया अवार्ड? संदेश झिंगन को, ठीक है, संदेश झिंगन। ए एफ सी महिला क्लब चैंपियनशिप, ये जो है 2020-21 में भारत का प्रतिनिधित्व कौन सा क्लब करने वाला है? गोकुलम केरल एफसी, गोकुलम केरल एफसी। उसके बाद महिला footballer of the year Ngangom Bala Devi को अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी ए I F F का महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2020-21 का खिताब मिला है। पुरुष में हमने देख लिया किसको मिला था, संदेश झिंगन को, महिला में मिला है नंगोम बाला देवी को। आईसीसी क्रिकेट में कुछ एसोसिएट देश शामिल हुए हैं, यानी कि मंगोलिया, तजिकिस्तान, स्विट्जरलैंड। अब इनको आप जल्द ही, जल्दी नहीं मतलब एक साल भर में करीब क्रिकेट खेलते हुए तो देखेंगे ही। उसके बाद रुबीना फ्रांसिस ने पेरू इवेंट में गोल्ड जीता है, ठीक है। पैरा स्पोर्ट्स कप, कप में जो मध्य प्रदेश के निशानेबाज हैं रुबीना फ्रांसिस, इन्होंने गोल्ड जीता है 10 मीटर एयर पिस्टल की कैटेगरी में।
हिंदुस्तानी वर के हिंदुस्तानी वे करके एक चीयर सॉन्ग अभी टोक्यो ओलंपिक के लिए तैयार किया गया है। अनन्या बिरला ने ए आर रहमान के साथ मिलकर के इसको तैयार किया है। नो कॉस्टलिंग शतरंज स्पर्धा में स्पार्कसन ट्रॉफी जो है, स्पार्कसन ट्रॉफी डॉर्टमंड में हुई थी। इसमें विश्वनाथन आनंद ने जीती थी ये ट्रॉफी। बहुत दिन बाद वो कोई गेम खेले हैं, जीते हैं, तो ये एक बार देख लीजिएगा आप। ओलंपिक में सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता जो है कौन बनी है? एक्चुअली यहाँ पर ये लिखना चाहिए कि ओलंपिक में दूसरी सबसे कम उम्र की स्वर्ण पदक विजेता, ये लिखना चाहिए व्यक्तिगत इवेंट में। मोमिजी निशिया करके जो है दूसरी सबसे कम उम्र में व्यक्तिगत ओलंपिक गोल्ड जीतने वाली ये बनी है। इन, ये पूछ सकते हैं हमसे पेपर में कि ये कौन सा खेल में जीती थी, ठीक है। तो ये स्केट बोर्डिंग वाले इवेंट पे जीती थी, महिलाओं की स्केट बोर्डिंग में। वैसे इंडिया का ऑफिशियल थीम सॉन्ग क्या है टोक्यो के लिए, टोक्यो 2020 के लिए ये है तू ठान ले, ठीक है, तू ठान ले। अब समिट्स देखेंगे यहाँ पर, ब्रिक्स ग्रीन हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन वर्चुअल तौर पर हुआ था, ठीक है। भारत की तरफ से किस कंपनी ने हिस्सा लिया था? एनटीपीसी लिमिटेड ने, ये ध्यान रखना है। उसके बाद तीसरी जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों की बैठक, ऑब्वियसली हमारे वित्त मंत्री गए होंगे यानी कि निर्मला सीतारमण जी, ठीक है। उसके बाद ब्रिक्स विज्ञान और प्रौद्योगिकी संचालन समिति की बैठक, ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई थी और भारत ने मेजबानी की थी कुल मिलाकर इसकी। आर्थिक एवं व्यापार मुद्दों पर ब्रिक्स संपर्क समूह की बैठक हुई थी 12 से 14 जुलाई के बीच। इसमें कुछ खास नहीं है, खास ये है बस कि इंडिया ने इसको चेयर किया था बस। जी ट्वेंटी ऊर्जा और जलवायु संयुक्त मंत्री स्तरीय बैठक, तो ये हुई थी इटली में, बेसिकली इटली की अध्यक्षता में हुई थी नेपल्स में। इसमें जी ट्वेंटी देशों के बीच जो ऊर्जा और पर्यावरण मंत्री हैं उन्होंने डिस्कस किया था कि क्या-क्या चीज़ें चल रही हैं जलवायु परिवर्तन में, उनको कैसे एड्रेस किया जा सकता है। कोविन ग्लोबल कॉन्क्लेव, इसमें 142 देशों ने भाग लिया था और इसको ऑर्गेनाइज किया था इंडिया ने, याद रखना है। और प्रधानमंत्री जी ने इसमें भाषण दिया था इनॉग्रेशन में। तो इसमें पूछेंगे अगर एग्जाम में कोविन ग्लोबल कॉन्क्लेव 2021 की मेजबानी किसने की, तो उसका उत्तर होगा भारत। उसके बाद है जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्रियों की बैठक 2021, अनाउंस कर दिया गया है कि ये इटली में होगी, ठीक है, इटली रोम में। और जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन होना है 2021 का, वो भी इटली में ही होगा, रोम में, ये भी याद रखिएगा, क्योंकि इटली के पास इस समय चेयर है जी ट्वेंटी की। सातवीं हिंद महासागर नौसेना संगोष्ठी यानी कि इंडियन ओशन नेवल सिंपोजियम, ये इसकी मेजबानी जो है फ्रांस, फ्रांसीसी नौसेना ने की थी, फ्रांस में इसका आयोजन हुआ था कुल मिलाकर के। और हमारी तरफ से एडमिरल करमबीर सिंह प्रमुख नौसेना स्टाफ के जो हैं, चीफ ऑफ नेवल स्टाफ जो हैं, ये गए थे यहाँ पर, गए तो नहीं थे मतलब वर्चुअल तौर पर शामिल हुए थे। विश्व विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन ये हरियाणा में आयोजित हुआ था और इसमें मुख्य अतिथि थे हमारे वाइस प्रेसिडेंट जी वेंकैया नायडू, ठीक। बेसिकली अगर पूछ लें कहाँ पर हुआ था तो ये सोनीपत में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। हरियाणा करंट अफेयर के लिए जरूरी है। ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी ने इसका आयोजन किया था सोनीपत हरियाणा में। एच I V AIDS की रोकथाम पर विचार करने के लिए यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली का जो पिछहत्तरवां सत्र था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ और इन्होंने कहा कि लक्ष्य है कि 2030 तक पूरी तरीके से एड्स को एलिमिनेट कर लेंगे। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की मीटिंग हुई थी जर्मनी में, ठीक है।
एक्चुअली ये पेरिस में हुई थी, पेरिस फ्रांस में, अध्यक्षता जर्मनी ने की थी। और इसमें जो मेजर चीज़ वही है हमारे ध्यान रखने लायक कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से बाहर नहीं रखा गया और बरकरार रखा गया है। पाकिस्तान अभी भी एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में है। अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा सम्मेलन पर नवा मॉस्को सम्मेलन ये हुआ था और इसमें हमारी तरफ से गए थे रक्षा सचिव डॉक्टर अजय कुमार। ये हुआ कहाँ पर था? रशिया में। भारतीय उद्योग परिसंघ यानी कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज ने भी उत्तरी क्षेत्र खाद्य प्रसंस्करण शिखर सम्मेलन का आयोजन किया। इसका उद्घाटन किया था ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने। ठीक है, ये तीसरा संस्करण था कुल मिलाकर के, ये आपको याद रखना है। भारत इटली ज्वाइंट कमीशन की बैठक हुई थी, इसमें इंडिया की तरफ से कौन शामिल हुए थे? इंडिया की तरफ से जो शामिल हुए थे उनका नाम याद रखना है। और जो इटली की तरफ से शामिल हुए थे जैसे मिस्टर लुइगी डी माउनो करके जो शामिल हुए थे, और भारत की तरफ से पीयूष गोयल, बस इनका नाम ध्यान रखेंगे, बस यही काफ़ी है। इसमें वर्चुअल तौर पर मीटिंग हुई थी। ब्रिक्स देशों के श्रम और रोजगार मंत्रियों की सातवीं बैठक हुई थी और इसकी अध्यक्षता भारत ने की थी, क्योंकि इस, इस साल जो चेयर है वो किसके पास है? ब्रिक्स की इंडिया के पास है। और ब्रिक्स का जो इस साल का समिट होने वाला है उसकी भी अध्यक्षता कौन करेगा? इंडिया करेगा, और मेजबानी भी इंडिया ही करेगा। ठीक, और ये जो पर्टिकुलर रोजगार मंत्रियों की सातवीं बैठक थी इसमें भारत की तरफ से गए थे भूपेंद्र यादव। ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक हुई थी, पर्यटन मंत्रियों की, बेसिकली टूरिज्म मिनिस्टर्स की। टूरिज्म मिनिस्टर्स की मीटिंग में भारत की तरफ से गए थे जी किशन रेड्डी, जो इस समय मिनिस्टर ऑफ टूरिज्म है। रैंक्स रिपोर्ट्स इंडेक्स देख लेते हैं। सबसे पहला है ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स 2021। स्टार्टअप ब्लिंक नाम की संस्था ये जारी करती है। कुल मिलाकर यही इसमें मापते हैं कि विश्व भर में कौन से ऐसे 1000 शहर हैं जहां पर स्टार्टअप इकोसिस्टम अच्छा हो सकता है। कंट्री वाइज रैंकिंग में अमेरिका, यूके, इसराइल, कनाडा और जर्मनी जो है शीर्ष पांच पर है। भारत की रैंक इस बार देखिएगा इसमें ट्वेंटी पोजीशन पर है, ये याद रखना है आपको। और शहरों की रैंकिंग में टॉप ट्वेंटी में इन्होंने शामिल किया है बेंगलुरु को, नई दिल्ली को और मुंबई को। ठीक, उसके बाद वैश्विक साइबर सुरक्षा सूचकांक 2020 ये आईटीयू जारी करता है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है आप हमको कमेंट करके बताएंगे जल्दी से। और रैंक देखेंगे, रैंक सबसे पहली मिली है यूएस को, फिर मिली है यूके और सऊदी अरब को सेकंड संयुक्त रूप से, और तीसरी है एस्टोनिया की। इंडिया को इसमें टेंथ पोजीशन पर रखा गया है। ठीक है, तो साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स 2020 में इंडिया है टेंथ पोजीशन पर एक सौ चौरानवे कंट्रीज में। अभी एक इंडेक्स जारी किया है न्यूज़ ऑन एयर ने। न्यूज़ ऑन एयर भारत के अलावा कौन सी कंट्रीज में जहां पर फेमस है उस हिसाब से इन्होंने रैंकिंग दी है। तो न्यूज़ ऑन एयर भारत के अलावा सुना जाता है सबसे ज़्यादा यूएस में, ऑब्वियसली, क्योंकि इंडियन डायस्पोरा वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है, फिजी में और ऑस्ट्रेलिया में। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जनवरी में आया था कुछ और था, अप्रैल में आया कुछ और था, और जुलाई में आया कुछ और है, तो इसमें परेशान मत होइएगा। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो पासपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगाने पड़े थे कंट्रीज को, इस वजह से हेनले की पासपोर्ट इंडेक्स डिस्टर्ब हुई थी। इस समय इंडिया की रैंक जो है नब्बेवीं है, जो लेटेस्ट है वही याद रखिएगा। और टॉप पर कौन है? जापान, सेकंड पर सिंगापुर है। ठीक, इतना याद रखना आपके लिए काफ़ी है। आप कंफ्यूज मत करिएगा कि चौरासी कि पिचासी, अब नब्बे है भारत की रैंक।
भारत में बाघों का पैंतीस परसेंट मतलब कल कुल मिलाकर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ और यूनेप ने रिपोर्ट जारी की है एक, टाइगर्स पर इन्होंने रिपोर्ट जारी की है। उनके अनुसार भारत में जो करीब 35 परसेंट टाइगर्स इंडिया के, वो उनके प्रोटेक्टेड एरियाज के बाहर घूम रहे हैं और इसी वजह से मैन वाइल्ड लाइफ कन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिलता है। ठीक, बस ये एक बार देखिएगा। अब एक रिपोर्ट जारी हुई है, विश्व में खाद्य सुरक्षा और पोषण की स्थिति report, the state of food security and nutrition in the world. सबसे पहले याद रखना है किसने रिपोर्ट जारी की है, एफ ए ओ ने जारी की है। ठीक, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने। कुल मिलाकर इन्होंने बताया है कि जैसे विश्व में भूखे लोगों की संख्या कितनी है, 720 से 811 मिलियन के बीच है। सबसे ज़्यादा भूखे लोग कहाँ रहते हैं, आधी से अधिक भूखे लोगों की आबादी एशिया में रहती है, फिर एक तिहाई आबादी जो है अफ्रीका में रहती है और फिर बची हुई रहती है लैटिन अमेरिका और कैरिबियन क्षेत्र में। ठीक है, बस इतना याद रखना काफ़ी होगा। मोर ओवर अगर हंगर पर आप कोई आंसर लिख रहे हैं तो उसमें ये डेटा आप मेंशन कर सकते हैं, लेटेस्ट है। उसके बाद डिजिटल और सतत व्यापार सुविधा पर संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सर्वेक्षण यानी कि UN global survey on digital and sustainable trade facilitation, इसको किसने जारी किया है? इसको जारी किया है यूनाइटेड नेशंस के economic and social commission for the Asia Pacific ने। इसमें भारत को स्कोर कितना दिया गया है, नब्बे दशमलव तीन दो। ठीक है, मतलब भारत में डिजिटल और सस्टेनेबल ट्रेड फैसिलिटेशन में भारत का स्कोर अच्छा है। उसके बाद भारतीय कृषि उत्पाद निर्यात करने वाले टॉप 10 देशों में अब शुमार हो गया है। एक रिपोर्ट आई डब्ल्यू टी ओ के द्वारा, उसमें उन्होंने पिछले दो तीन दशक का कंपैरिजन किया है, मतलब कुल मिलाकर उन्नीस सौ पचानवे से लेकर 2019 की उन्होंने डेटा जारी किया है कि कैसे कैसे जो देश हैं वो खाद्य उत्पाद जो निर्यात करने वाले ट्रेंड्स क्या क्या हैं, मतलब कौन कौन से ऐसे देश हैं जो सबसे ज़्यादा खाद्य उत्पाद निर्यात करते रहे हैं उन्नीस सौ पचानवे से 2019 के बीच। इसमें इंडिया की रैंक देखिएगा, इंडिया इनके हिसाब से उन्नीस सौ पचानवे से 2019 के बीच टॉप 10 में रहा है, बिल्कुल अच्छी बात है भारत के लिए। मैक्सिको को इन्होंने सातवें स्थान पर रखा है, भारत को नौवें पर रखा है, मतलब नाइन्थ पर है दसवें से। चीन को छठे पर रखा है, यूरोपियन यूनियन को इन्होंने टॉप पर रखा है। ठीक है, ये कोल प्रोडक्शन की प्रोविजनल स्टैट्स आई है, लेकिन ये हम वैसे भी पहले दे चुके हैं। ठीक है, भारत में कोयले का उत्पादन घटा है क्योंकि माइनिंग एक्टिविटी प्रभावित हुई थी कोविड की वजह से। सात सौ सोलह दशमलव शून्य आठ चार मिलियन टन रहा है। बस ये आंकड़ा एक बार देख लीजिएगा, शायद पेपर में आ जाए। बाकी रैंक आपको ध्यान रखनी है कि दो हज़ार बीस इक्कीस में सर्वाधिक कोयले का उत्पादन किस राज्य में हुआ, तो छत्तीसगढ़ में हुआ था। उसके बाद कहाँ पर हुआ, ओडिशा में, फिर कहाँ पर हुआ, मध्य प्रदेश में, और फिर झारखंड में। ठीक, तो ये आपकी रैंक है। ये हम वैसे भी मिनरल डेटा जो था उसमें पहले ही करवा चुके हैं। ठीक, तो अगर आपसे पूछे पेपर में सर्वाधिक कोयले का उत्पादन कौन करता है भारत में, तो करता है छत्तीसगढ़, फिर कौन करता है, तो करता है ओडिशा, फिर कौन करता है, मध्य प्रदेश करता है, फिर करता है झारखंड। लोग जो है एनसीईआरटी पढ़ के डायरेक्ट झारखंड लगा देते हैं, लेकिन स्टेट सब बदल गए हैं। ठीक, उत्तर प्रदेश जनसंख्या नीति के ड्राफ्ट के बारे में आप सुन ही चुके होंगे। जो मेजर चीज़ है जो लोगों ने मिस करी है बेसिकली ये है कि ये जो नीति है कब से कब तक के लिए है, तो 2021 से 2030 तक के लिए है, ये याद रखिएगा। ठीक, यही एग्जाम के लिए पूछ सकते हैं अभी, क्योंकि पूरा अभी हमारे सामने जो बन के तो आया नहीं है अभी डॉक्यूमेंट, जब डॉक्यूमेंट आएगा तो उसकी मेजर चीज़ें आपको बता दी जाएंगी। फिलहाल याद रखना है कि ये जो है नीति कब से कब तक इसकी अवधि है, 2021 से 2030 तक।
बाकी आपने सब सुन ही लिया है कि जिनके ज़्यादा दो से बच्चे होंगे उनको हतोत्साहित किया जाएगा, मतलब उनको नई प्रिविलेजेस देंगे, और जिनके कम होंगे दो से उनको जो है प्रिविलेज मिलेगा, ठीक, ये सारा। इसके बाद विश्व स्तर पर सबसे बड़े विदेशी मुद्रा धारक देश यानी foreign exchange holder countries globally कौन कौन है, इसमें आरबीआई की लिस्ट है बेसिकली। ये आरबीआई ने ये सेम आंकड़ा जो है जनवरी में जारी किया था, अब जनवरी वाला याद नहीं रखना है आपको, याद रखिएगा, ठीक। जनवरी वाला आपने याद रखना है, अब जुलाई वाला याद रखना है। तो चीन को उन्होंने फर्स्ट पर रखा है, कितना कितना बिलियन है ये नहीं याद करिएगा, ठीक, ये नहीं करना है, बस रैंक करना है। तो इसमें चीन जो है फर्स्ट पर, जापान सेकंड पर, स्विट्जरलैंड थर्ड पर, फोर्थ पर इन्होंने इंडिया को रखा है फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व या फॉरेक्स से फॉरेक्स के मामले में, और फिफ्थ पर रशिया को रखा है आरबीआई ने। एक बार ये आंकड़ा देख लीजिएगा कि कितना है भारत का फॉरेक्स, ठीक, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व मुद्रा भंडार है 835 मिलियन डॉलर से बढ़कर के अब जो है छः सौ बारह दशमलव सात तीन बिलियन के उच्च स्तर तक पहुंच गया है, ठीक, अभी तक का हाईएस्ट है सात सौ छः सौ बारह दशमलव सात तीन बिलियन डॉलर, ये याद रखना है, ये वाला मत करिएगा बेसिकली 835 वाला, ये बढ़ा वाला मत करिएगा। तो टोटल आरबीआई ने बताया कि इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना है इस समय अब तक का हाईएस्ट छः सौ बारह दशमलव सात तीन बिलियन डॉलर्स।
ये सेम चीज़ें इंग्लिश लैंग्वेज में भी लिखी हुई है, आप चाहे स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। बढ़ते हैं हम लोग आगे। अब ये जो है रिपोर्ट आई थी बागवानी फसलों की वर्ष 2020-21 का second estimate ministry of agriculture and farmer welfare जारी किया है। कोई आंकड़ा वैसे याद नहीं करना है, बस आप ये जरूर देखिएगा कि जैसे सब्जी है तो पिछले साल की तुलना में बढ़ा है कि घटा है, तो इसमें वृद्धि हुई है। प्याज बढ़ा है कि घटा है, ठीक, ये देखना है आपको। टमाटर बढ़ा है कि घटा है, ये देखना है। और ऐसे ही आपको सुगंधित और औषधीय फलों में देखना है, फसलों में देखना है कि बढ़ा है कि घटा है। ऐसे ही मसालों में दिया हुआ है कि जो है बढ़ा है, ठीक है, वृद्धि हुई है इसमें। ऐसे ही सब जो दिया हुआ है आपका इंग्लिश में भी।
एमसीक्यूज यहाँ पर देखना चालू करेंगे। यहाँ पर उन सभी फैक्ट्स को भी शामिल कर लेंगे जो किसी भी तरह के सेक्शन में इंक्लूड नहीं किए जा सकते थे या फिर जो मल्टीपल सेक्शन में आ रहे थे। सबसे पहला हमारा एमसीक्यू है, इनमें से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने घोषणा की है कि विश्व का पहला शारीरिक रूप से अक्षम अंतरिक्ष यात्री यानी एस्ट्रोनॉट को भेजेंगे, एक फिजिकली डिसेबल्ड एस्ट्रोनॉट को बेसिकली भेजने वाले 2022 तक घोषणा की है। ये किसने की है? ईएसए ने, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने, option number D. Space for all करके इनका इनिशिएटिव है, यानी कि स्पेस सभी के लिए कोई भी जा सकता है, इनका मानना है। अब देखते हैं लॉन्च किसको करते हैं 2022 तक। अगला हमारा क्वेश्चन है, इसमें तीन स्टेटमेंट है, ठीक। पहला लिखा हुआ है कि आत्मनिर्भर कृषि ऐप को लॉन्च किया गया है भारत के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार के द्वारा, चीफ साइंटिफिक एडवाइजर के द्वारा ये लॉन्च किया गया आत्मनिर्भर कृषि ऐप, सही है। और world's largest crypto currency exchange जो है बाइनेंस होल्डिंग, बाइनेंस लिमिटेड, उसको बैन कर दिया है अभी यूनाइटेड किंगडम की गवर्नमेंट ने, सही है। पिछले मंथ में हमने क्या देखा था कि ई एल सल्वाडोर जो है, हम लोग कह सकते हैं बिटकॉइन को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता देने वाला पहला देश बना था। उसके बाद इसराइल ने अभी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है high powered laser weapon system, ये हम देख चुके हैं डिफेंस वाले सेक्शन में। हमारा आंसर हो जाएगा D, all of the above correct.
अगला क्वेश्चन सिंपल सा पूछा जा सकता है कि कौन सी वर्षगांठ हमने इस साल जो है मनाई है डिजिटल इंडिया कैंपेन की। डिजिटल इंडिया कैंपेन की हमने मनाई है वर्षगांठ छठी, क्योंकि छठवां साल चल रहा है, इसको लॉन्च कब किया गया था? एक जुलाई 2015 को, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर सिक्स्थ। उसके बाद इसमें है कि हाल ही में फेसबुक ने किस देश के स्वतंत्र लेखकों को बढ़ावा देने के लिए, बढ़ावा देने का मतलब उनको प्रमोट करने के लिए, ठीक, तो इसमें स्वतंत्र लेखकों को बढ़ावा देंगे यूएस में बेसिकली फेसबुक वाले, ऑप्शन नंबर बी। और प्रधानमंत्री की तरफ से हमारे देश में जो युवा लेखकों को बढ़ावा देने के लिए जो स्कीम आई है हाल में, क्या आप उसका नाम बता सकते हैं कमेंट करके? भारत के डीप ओशन मिशन के बारे में बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। पहला दिया हुआ है कि ministry of earth sciences ISRO के साथ मिलकर के इसको कार्यान्वित करेगी, ये सही है। दूसरा लिखा हुआ है कि इंडिया का टारगेट है कि ब्लू इकोनॉमी का, ब्लू इकोनॉमी को ये सौ बिलियन तक ले जाएंगे। इंडियन टारगेट किया सौ बिलियन इकोनॉमी का डीप ओशन मिशन और अपने ओशनिक रिसोर्सेज के थ्रू, सही है ये। हमारा आंसर हो जाएगा option number C, both correct, option number C. अभी हाल ही में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय के भारतीय ध्रुवीय जीव विज्ञानियों ने अंटार्कटिका के लॉर्समैन हिल्स में एक मॉस यानी काई की खोज की है। वो हमारे यहाँ की देसी प्रजाति है, उसका नाम अभी ब्रायम भारतेंसिस रखा गया है। तो यूनिवर्सिटी कहाँ की है, जहाँ के रिसर्चर्स हैं उनका नाम बताना है, तो यूनिवर्सिटी पंजाब की है, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद अगला सवाल है कि फसल बीमा जागरूकता अभियान के बारे में सही कथन चुनना है। तो फसल बीमा जागरूकता अभियान एक जुलाई को लॉन्च किया गया, सही है। आज़ादी के अमृत महोत्सव जो हम लोग मना रहे हैं हमारे इंडिपेंडेंस के पचहत्तर साल, तो उसके उपलक्ष्य के में शुरू किया गया, सही है। इसका उद्देश्य था मतलब कुल मिलाकर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना, ये भी सही है। उसके बाद है कि इसको लॉन्च कब किया गया था, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना को 2016 में लॉन्च किया गया था, ये भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. अगला सवाल है कि कोचीन बंदरगाह से बेपोर और अझिकल बंदरगाहों तक तटीय पोत परिवहन सेवा ग्रीन फ्रेट कॉरिडोर टू की पहली जल यात्रा पर लोडिंग परिचालन का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया था मनसुख भाई मंडाविया ने, ऑप्शन नंबर सी। तो ये ग्रीन फ्रेट कॉरिडोर कहाँ से कहाँ तक है देख लीजिएगा, कोचीन एयरपोर्ट से लेकर आपका बेपोर और अज्जिकल पोर्ट तक, कोचीन पोर्ट से लेकर बेपोर और अज्जिकल पोर्ट तक, या शायद एयरपोर्ट बोल दिया था मैंने, यहाँ तक। एपी टेक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी, नाम से पता चल रहा है ये नई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पॉलिसी आई है आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन नंबर डी। हमारे एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग में जो यूनियन मिनिस्टर हैं fishery animal husbandry and dairying मंत्रालय के गिरिराज सिंह, इन्होंने मत्स्य सेतु नाम का एक ऐप लॉन्च किया है। केरल गवर्नमेंट ने अभी हाल में घोषणा की है कि वो अपना ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म यानी ओटीटी प्लेटफॉर्म लाने वाले हैं जल्द, तो इसका आंसर हो जाएगा both, both one and two correct.
भारत की पहली राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र एनडीआरसी कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? इसको स्थापित किया जा रहा है पटना में। Option number B. Bihar current affair से इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये, बीपीएससी वाले इसको जरूर देखिए। तो ये जो है इंडिया और एशिया का पहला national dolphin research station centre आने वाला है आपका पटना में, पटना यूनिवर्सिटी कैंपस में। शुरू में नीतीश कुमार जी ने बोला था कि इसको शायद भागलपुर में करेंगे, लेकिन फाइनली ये पटना में स्टैब्लिश किया जाना है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद हमको बताना है कि बिहार कृषि विद्यालय भागलपुर के वैज्ञानिकों ने अमरूद की एक अनोखी किस्म काला अमरूद विकसित किया है और कहा है कि मतलब इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज हैं, ठीक। उसके बाद उड़िया कवि राजेंद्र किशोर पांडा को कुवेंपु पुरस्कार मिला, ये हम देख चुके हैं अवार्ड्स ऑनर सेक्शन में। उसके बाद माना पटेल ने क्वालिफाई किया था भारत की पहली महिला तैराक के रूप में, और कुल मिलाकर ये तीसरी तैराक हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया था। तो सही है ये, हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सभी स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। अभी हाल ही में छह प्रौद्योगिकी नवाचार मंचों का उद्घाटन किसने किया था? प्रकाश जावड़ेकर जी ने किया था जब शिक्षा मंत्री थे, मतलब नए कैबिनेट के अनाउंस किए जाने से पहले। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। छह टेक्नोलॉजी इनोवेशन प्लेटफॉर्म लॉन्च किए गए थे। अब आ, कुछ लोग सोच रहे होंगे इसमें क्या पूछा जा सकता है, इसमें संख्या ही पूछी जा सकती है कि कितने लॉन्च किए, तो छह। निपुण जो राष्ट्रीय पहल है, नेशनल इनिशिएटिव, इसको लॉन्च किया गया है पाँच जुलाई 2021 को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की तरफ से, सही है ये। उसके बाद है कि इस पहल को केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने लॉन्च किया है, मतलब नए कैबिनेट के अनाउंस किए जाने के बाद। निपुण का उद्देश्य है कि छः से मतलब तीन से नौ वर्ष के बच्चों में जो बेसिक न्यूमेरिकल स्किल्स और बेसिक प्राइमरी एजुकेशन इम्पार्ट करना। तो अगर पूछे कि निपुण जो है किससे संबंधित है, उसमें ऑप्शन दिया रहेगा एक कौशल विकास से, एक दिया रहेगा किशोरों से संबंधित है, एक दिया होगा शायद जो है मतलब एनआरआईज के स्किल डेवलपमेंट संबंधित है, चौथा ऑप्शन हो सकता है कि बच्चों में प्राइमरी एजुकेशन इम्पार्ट करने के लिए, तो डी को आप चूज करेंगे। इसमें आपको लगता है कि आपने सब पढ़ लिया है, लेकिन जब एकदम से घुमावदार ऑप्शन आते हैं तो भूल जाते हैं आप। तो बस याद, ये याद रखना है कि निपुण युवाओं के कौशल विकास से संबंधित नहीं है, ये बच्चों में प्राथमिक शिक्षा उन्हें प्रदान करने से उनको एक बुनियादी और कह सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से उनमें बुनियादी शिक्षा डालने की ये पहल है एक तरीके से। तो इसमें नॉट करेक्ट ऑप्शन पूछा था, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट निकल रहे हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई भी नहीं। उसके बाद 6 जुलाई 2021 को किस मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने देश की पहली फास्टैग यूपीआई आधारित कैशलेस पार्किंग सुविधा शुरू की है? तो ये शुरू की है दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने, ऑप्शन नंबर बी। ये Kashmiri gate metro station north Delhi में बेसिकली है, ये स्टैब्लिश किया गया है।
तो ये है country's first FASTag UPI based parking system, option number B, Delhi metro rail corporation Kashmiri gate metro station में। अगला क्वेश्चन है कि पुष्कर सिंह धामी जो है उत्तराखंड के दसवें मुख्यमंत्री बन गए हैं, सही है, लगातार मतलब जल्दी जल्दी तीसरे मुख्यमंत्री ये बने हैं। उसके बाद सिंगापुर ने दुनिया के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर पैनल फार्मों में से एक का अनावरण किया है, ये भी सही है। अभी देखिए कोई भी प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। रामगुंडम में जो हमारे यहाँ पर आंध्र प्रदेश में है वो इस समय मतलब साल के एंड तक पूरी दुनिया का लार्जेस्ट सोलर फ्लोटिंग जो है पावर स्टेशन हो सकता है, लेकिन अभी कोई तैयार नहीं है। सिंगापुर ने भी जो दिखाया है वो भी पूरा कंप्लीट नहीं है। उसके बाद कश्मीर में जो मिश्री किस्म की चेरी है इसका जो एक खेप है वो अभी दुबई भेजा गया है, तो ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, all of the above. Actually यहाँ पर एक करेक्शन करेंगे, इनमें से कौन सा सही पूछा है तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ओनली टू एंड थ्री, क्योंकि पहला वाला स्टेटमेंट इसमें आपका नॉट करेक्ट है, क्योंकि पुष्कर सिंह धामी जो है उत्तराखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री हैं, तीरथ सिंह रावत दसवें थे, ठीक, ये एक बार यहाँ पर करेक्ट कर लीजिएगा। रुद्राक्ष नामक वाराणसी अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और कन्वेंशन सेंटर जो भी बना है जापान के सहयोग से, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य है कल्चरल टूरिज्म प्रमोट करना, ऑप्शन नंबर सी, ठीक। जापान के साथ कल्चरल रिलेशन प्रमोट करना तो है ही, one of the main objective promote tourism है, ऑप्शन नंबर सी। अभी इसके बारे में और एक एमसीक्यू है उसमें आप देखिएगा। और ये जो है बहुत बहुत ज़रूरी न्यूज़ है, उत्तर प्रदेश के आने वाले सभी एग्जाम जो इस साल होंगे उसमें पूछ जा, पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि 6 जुलाई 2021 को किस राज्य या फिर यूटी ने कोविड 19 प्रभावित परिवारों की मदद करने के लिए कोविड 19 परिवार आर्थिक सहायता योजना शुरू की? ये दिल्ली ने शुरू की थी, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद हमारा क्वेश्चन है कि सिंगापुर सरकार ने प्रवासी श्रमिकों हेतु एक प्रतियोगिता सिलंबम शुरू की थी। गणेशन संधिकासन नाम के एक भारतीय ने इसमें शीर्ष पुरस्कार प्राप्त किया, सही है। उसके बाद है कि मनसुख भाई मंडाविया राज्यसभा मेंबर गुजरात के नए हेल्थ मिनिस्टर अभी बने थे कैबिनेट में, सही है। कतर एयरवेज और इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के मुताबिक Qatar Airways IATA turbulence aware platform से जुड़ने वाली मध्य पूर्व यानी कि मिडिल ईस्ट की पहली एयरलाइन बन गई है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा हमारा इसमें डी, यानी तीनों स्टेटमेंट सही है, कोई भी आपका इनकरेक्ट नहीं है। जुलाई 2021 में भारत के किस राज्य से जो जीआई टैग प्राप्त भालिया किस्म की गेहूं है, इसकी एक स्टॉक केन्या और श्रीलंका को निर्यात की गई है? तो भालिया गेहूं जो है किस राज्य के लिए जीआई है ये बताना है आपको। तो ये जीआई टैग सर्टिफाइड प्रोडक्ट है गुजरात का, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी के I sat to, I sat to एक पुराना सैटेलाइट है, इसने अंटार्कटिक मेल्ट वाटर झीलों की खोज की है, तो ये सैटेलाइट है नासा का, ऑप्शन नंबर बी।
अब आपको इसमें बताना है राजस्थान सरकार ने किन तीन बाघ आरक्षित क्षेत्रों को यानी टाइगर रिजर्व को जोड़ने वाला एक टाइगर कॉरिडोर विकसित करने की घोषणा की है। मतलब टाइगर कॉरिडोर बनेगा, उसमें कौन कौन से टाइगर रिजर्व शामिल होंगे। तो सबसे पहले रणथंभौर वाला टाइगर रिजर्व आपका शामिल होगा इसमें, ठीक। उसके बाद शामिल होगा आपका रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, ठीक है। उसके बाद शामिल होगा आपका मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद है किस राज्य के मत्स्य विभाग ने मछुआरों की सुरक्षा के संदर्भ में अध्ययन करने एवं रिपोर्ट प्रस्तुत करने हेतु मत्स्य पालन विभाग के पूर्व अतिरिक्त निदेशक पी सहदेवन की अध्यक्षता में एक सेवन मेंबर कमेटी बनाई है। तो ये बनाई है केरल राज्य ने, option number C. Bharat Italy joint commission की अभी जो बैठक हुई थी इक्कीसवीं, उसके बारे में आपने देख ही लिया है सेक्शनल current affair में। पहला वाला भी सही है और सेकंड वाला भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें both one and two correct, option number C. हाल ही में डेनमार्क ने विश्व का सबसे ऊंचा रेत का किला अभी बनाया है। काफी ब्यूटीफुल लग रहा था, मतलब रेत का किला बहुत ही एलिगेंट बना के दिखाया गया है डेनमार्क में। तो इसकी ऊंचाई कितनी है ये बताना है आपको। इसकी ऊंचाई है लगभग सत्रह दशमलव छह छह मीटर, ऑप्शन नंबर ए। ऊंचाई तो नहीं पूछी जाएगी, देश का नाम जरूर याद रख लीजिएगा कि विश्व का सबसे ऊंचा रेत का किला अभी किसने प्रदर्शित किया है, डेनमार्क ने। उसके बाद ये किस आईआईटी ने ड्रोन रोधी प्रौद्योगिकियों, घुसपैठ का पता लगाने वाली प्रणाली, ब्लॉकचेन और साइबर भौतिक प्रणाली के लिए साइबर सुरक्षा समाधान खोजने का एक नवाचार केंद्र शुरू किया है। तो ये आईआईटी कानपुर में शुरू हुआ है, केवल इसी वजह से हम इसको देखेंगे, वरना कई सारी आईआईटी कई सारा इनोवेशन करती रहती हैं, हर चीज़ हमको नहीं फोकस करनी है। अभी मोदी जी गुजरात में गए थे, उन्होंने कुछ परियोजनाओं का उद्घाटन किया है, महत्वपूर्ण वाली देखेंगे यहाँ पर। प्रधानमंत्री जी ने पुनर्विकसित गांधीनगर रेलवे स्टेशन के ऊपर एक जो पांच सितारा होटल यानी फाइव स्टार होटल अभी खोला गया है वहां पर, उसका उद्घाटन किया, सही है। उसके बाद इसके साथ गुजरात साइंस सिटी में भी एक्वेटिक एवं रोबोटिक गैलरी और नेचर पार्क का उद्घाटन किया, ये भी सही है। और Gandhinagar capital Varanasi superfast express को हरी झंडी दिखाई, ये भी सही है। इसका आंसर हो जाएगा all of the above D. हाल ही में किस राज्य में आधिकारिक तौर पर पहली बार जीका वायरस के पहले मामले की पुष्टि हुई है? तो जीका वायरस का पहला केस देखा गया है केरल में, ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद बताना है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका ने 20 जुलाई 2021 को किस देश में अल शबाब आतंकियों पर ड्रोन हमला किया था? तो ये कहां पर किया था, किस देश में? सोमालिया में। अल शबाब वाले अलकायदा का ही एक सब ग्रुप हम लोग कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। जुलाई 2021 में हंगरी के बुडापेस्ट में जो विश्व कैडेट चैंपियनशिप आयोजित हुई थी, उसमें तिरपन किलोग्राम वर्ग में किसने जीता था? प्रिया मलिक ने गोल्ड जीता था इसमें, option number C. Jaskaran Singh का नाम जो दिया गया इन्होंने सिल्वर जीता था, ठीक।
हाल ही में दुनिया का सबसे पहला थ्री प्रिंटेड स्टील पैदल यात्रियों का पुल कहाँ पर अनावरण किया गया है? ये बहुत ही एडवांस तरीके की टेक्नोलॉजी का थ्री प्रिंटेड ब्रिज अभी बनाया गया है एम्स्टर्डम में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। इसमें कई तरीके की ऑटोमेटेड सिस्टम्स लगे हुए हैं जो ब्रिज कैसा काम कर रहा है, क्या उसके शेप में परिवर्तन आ रहा है लोगों के चलने से, ये सब भी मॉनिटर किया जा सकेगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है आपको बताना है। सड़क एवं परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी ने महाराष्ट्र के नासिक में भारत का पहला निजी तरलीकृत प्राकृतिक गैस यानी एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन किया है। तो कंट्री का पहला एलएनजी फैसिलिटी प्लांट कहाँ पर शुरू हुआ है? महाराष्ट्र में, लेकिन जिले का नाम गलत दिया हुआ है, ये नागपुर में शुरू हुआ है, ना कि नासिक में, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो पहला वाला हो गया रॉन्ग यहाँ पर। दूसरा वाला है कि क्यूबा में दुनिया का पहला संयुग्मित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन सोबराना टू स्वदेशी रूप से निर्मित किया गया, ये भी सही है। उसके बाद यूनाइटेड किंगडम ने 50 वर्षों में पहली बार भारत को सेब निर्यात किया है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, आंसर हो जाएगा इसमें बेसिकली ए, यानी पहला वाला गलत है, दूसरा वाला सही है, तीसरा वाला सही है। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि जो एलएनजी होती है बेसिकली कौन सी गैस होती है, मेनली इसमें कौन सी गैस होती है। उसके बाद हमको बताना है कि कप्पा वेरिएंट कोविड नाइन्टीन का के दो केसेस कहाँ पर देखे गए थे। ये देखे गए थे उत्तर प्रदेश में, option number C. Global CoWIN वैश्विक सम्मेलन के बारे में बताना है। भारत ने वर्चुअली तौर पर आयोजित किया, मोदी जी ने इनॉग्रेशन स्पीच दी, ये भी सही है। और कंक्लेव को ज्वाइंटली ऑर्गेनाइज किसने किया? विदेश मामलों के मंत्रालय ने, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने और हमारे स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, मंत्रालय ने। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. हमको इसमें ये बताना है कुल मिलाकर कि जो आपके हिमालयन याक होते हैं उनके लिए एक बीमा करने की शुरुआत की राष्ट्रीय बीमा कंपनी लिमिटेड ने। तो ये कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में काफ़ी हिली टेराइन है, कई सारी चीज़ें होती रहती हैं, कहीं स्नोफॉल हो गया, कहीं पर एवलांच आ गया, तो काफ़ी खतरा होता है यहाँ पर। याक को, याक पालने वाले किसानों का काफ़ी नुकसान होता है, तो उसके लिए नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड ने उनका बीमा करना शुरू किया है। हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में दिव्यांगों के, के लिए देश में अपनी तरह का पहला स्टेडियम बनाया गया है? तो दिव्यांगों के लिए अपनी तरह का पहला स्टेडियम लखनऊ में बनाया जा रहा है, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है कि कोविड नाइन्टीन की खुराक का पहला आ, मतलब कह सकते हैं कोविड नाइन्टीन की पहली खुराक अब तक इनमें से किस स्टेट या यूटी में 100 परसेंट दी जा चुकी है? इनमें से कौन सा स्टेट या यूटी ऐसा है जो अपने सारे सिटीजन्स को एटलीस्ट पहली डोज दे चुका है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लद्दाख, ऑप्शन नंबर बी। ये एटलीस्ट पहली डोज दे चुके हैं अपने सारे सिटीजन्स को। भारतीय विज्ञान संस्थान आईएससी बेंगलुरु ने एक हीट रेजिस्टेंट कोविड 19 वैक्सीन तैयार की है, ठीक है। उसके बाद कलकत्ता उच्च न्यायालय ने पश्चिम बंगाल सीएम ममता बनर्जी पर न्यायपालिका की छवि खराब करने के आरोप में पाँच लाख रुपए का जुर्माने लगा दिया था, सही है। उसके बाद है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख संयुक्त उच्च न्यायालय, इसका नाम बदल करके क्या रख दिया गया है अब? जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख उच्च न्यायालय, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर डी, सारे स्टेटमेंट सही हो रहे हैं, सारे स्टेटमेंट सही।
उसके बाद हमारा क्वेश्चन है कि 2021 को दुनिया के सबसे बड़े mobile event mobile world congress 2021 का उद्घाटन कहाँ पर हुआ था? मतलब ये कहाँ पर हुआ था इवेंट ऑर्गेनाइज ये किया गया था बार्सिलोना स्पेन में, इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, ऑप्शन नंबर ए। अभी हाल ही में एक लोकसभा में रिटर्न रिप्लाई में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि भारत में इस समय 22 वाणिज्यिक परमाणु रिएक्टर संचालित हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण डेटा है क्योंकि बुक्स में नॉन अपडेटेड होता है। अब सरकार की तरफ से रिप्लाई है तो इसको सही मानिएगा आप। उसके बाद है कि कंट्रीज फर्स्ट ग्रेन एटीएम जो है गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट हरियाणा में शुरू हुआ है, पायलट तौर पर सही है। The first cultivation of monk fruit, monk fruit जो है चाइना से लाया गया है, हिमाचल प्रदेश में लगाया गया है, तो ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसका उपर्युक्त सभी, all of the above. Amazon India ने अपना पहला डिजिटल सेंटर कहाँ पर खोला है आपको बताना है। तो डिजिटल सेंटर खोला गया है सूरत में, ऑप्शन नंबर बी। अभी हाल ही में जून 2021 में भारत की सबसे बड़ी विद्युत उत्पादन कंपनी एनटीपीसी लिमिटेड के द्वारा किस वर्ष तक 60 गीगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा स्थापित करने का लक्ष्य रखा गया है? तो एनटीपीसी ने 60 गीगावाट का लक्ष्य रखा है 2032 तक। अभी फ्रांस ने laser powered anti drone system को अपना टेस्ट किया है जिससे वो पेरिस ओलंपिक को सही से होस्ट कर सकें, ठीक है। और वर्ल्ड थर्ड लार्जेस्ट डायमंड जो है 1090 कैरेट का बोट्सवाना में अभी देखा गया है। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. हाल ही में किस राज्य के मंत्रिमंडल ने जनजातियों और स्वदेशी समुदायों के विश्वास, आस्था, संस्कृति, परंपराओं के संरक्षण, संवर्धन के लिए एक स्वतंत्र विभाग की घोषणा की है? स्थानीय आस्था और संस्कृति विभाग। इनमें से किस राज्य में ये विभाग स्थापित किया जा रहा है आपको बताना है। ये विभाग स्थापित होगा असम में, ऑप्शन नंबर बी, असम। हाल ही में रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य जो है राज्य का चौथा बाघ रिजर्व घोषित हुआ। ये कंट्री का बावनवां टाइगर रिजर्व था। ये है कहाँ पर? ये है राजस्थान में, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ये बूंदी डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में है, ऑप्शन नंबर ए।
तो ये बहुत काफ़ी ज़रूरी है कि क्रिप्टोगैमिक गार्डन देश का पहला कहाँ पर जो है इसका अनावरण हुआ है। चक्राता क्षेत्र है देववन में, देहरादून डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा, मतलब ये पहला स्टेटमेंट सही। दूसरा ये है कि ये क्रिप्टोगैमिक गार्डन जो है सोशल एक्टिविस्ट अनूप नौटियाल ने इसका आ, आ, मतलब शुरू किया है। क्रिप्टोगैम जो मतलब बॉटनी नहीं लिए हैं वो बस इतना समझिए कि ऐसे पौधे होते हैं जो
बिना बीज के जन्मते हैं और फूल नहीं देते हैं। तो मतलब ये गार्डन जहाँ पर ये है क्रिप्टोगैम गार्डन, यहाँ पर कोई भी फूल आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक? खाली हरियाली हरियाली काई की तरीके छाई रहेगी। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number C, one and two both. तो country's first cryptogamic garden Uttarakhand में, country's first lichen park Uttarakhand में, country's first pollinator park Uttarakhand में, ठीक है? ये सब चीज़ें याद रखिएगा। पॉलिनेटर पार्क जो है हल्द्वानी में खुला है उत्तराखंड में, लाइकन पार्क जो है ये आपका कुमाऊं रीजन में खुला था उत्तराखंड में, ये सब जरूरी है। पूर्वी नेपाल में कितने मेगावाट की लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना विकसित करने के लिए भारत के साथ 1.3 अरब डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं? तो सतलज सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड इसको बना रहा है, छह सौ उन्यासी मेगावाट का प्रोजेक्ट है, ऑप्शन नंबर ए। 25 जुलाई 2021 को तेलंगाना के वारंगल स्थित रुद्रेश्वर या फिर जो रामप्पा मंदिर है भारत में, ये उनतालीसवां विश्व धरोहर स्थल बना था, यूनेस्को के द्वारा डिटरमाइन किया गया, ठीक। और ठीक अगले दिन ये धौलावीरा जो है हड़प्पा सिविलाइजेशन का एक स्थल जो लगातार हम हिस्ट्री में पढ़ते आते हैं, तो धौलावीरा को यहाँ पर चालीसवें स्थल के रूप में मान्यता दी यूनेस्को ने। तो इस तरीके से हमारे पास आ, कितने कल्चरल साइट्स हो गए हैं? बत्तीस, सात हो गए नेचुरल और एक है मिक्स्ड। इस तरीके से चालीस साइट्स हो गए यूनेस्को के भारत में।
उसके बाद हमारा क्वेश्चन, एनटीपीसी लिमिटेड ने गुजरात के कच्छ रीजन में खावदा गांव में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित करने की घोषणा की है। हमको बताना है कि इसकी कैपेसिटी कितनी होगी। इसकी कैपेसिटी होगी सैंतालीस सौ पचास मेगावाट, ऑप्शन नंबर ए। अभी घोषणा हुई है, अभी इसका कोई काम नहीं शुरू हुआ है। अभी ये O E C D F A O outlook report 2021-2030 pulses पर अभी किसने जारी की है? जारी की है एफ ए ओ ने, ठीक है, option number C F A O. अभी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने माई गॉव मेरी सरकार पोर्टल लॉन्च किया है, सही है। सुमित नागल जो है ये थर्ड कुल मिलाकर के इंडियन टेनिस प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने मेन सिंगल मैच जीता है एक ओलंपिक गेम में, हालांकि कोई मेडल इन्हें नहीं मिला है। चाइना ने अभी world's first commercial small modular reactor जो है लिंगलोंग वन, इसका काम शुरू कर दिया है, सही है। उसके बाद है कि इन जुलाई 2000, ये हम देख ही चुके हैं, मेरी सरकार माई गॉव पोर्टल उत्तर प्रदेश ने अभी लॉन्च किया हाल में, डी यहाँ पर सही है, all of the above. Digital India कार्यक्रम के बारे में काफ़ी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं। एक जुलाई 2015 को जैसे लॉन्च किया गया ये, और छः साल इसने अभी पूरे कर लिए हैं। डिजिटल इंडिया का उद्देश्य भी यहाँ पर लिखा हुआ है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. किस राज्य की सरकार ने अपनी नई नीति में इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2021 लॉन्च किया है, जिसका उद्देश्य है कि बिजली के वाहन, मतलब ये कुल मिलाकर बिजली संचालित वाहन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स 2025 तक सभी टोटल रजिस्टर्ड व्हीकल्स के 10% बने। तो इसका आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर डी। मतलब जितने भी रजिस्टर्ड व्हीकल्स हो महाराष्ट्र में उसके 10% इलेक्ट्रिक व्हीकल्स 2025 तक, ये इनका लक्ष्य है।
जुलाई 2021 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने साढ़े सात सौ करोड़ रुपए की लागत से एक केंद्रीय विश्वविद्यालय के स्थापना मतलब केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की मंजूरी दी है। ये विश्वविद्यालय केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जाएगा, जिसका नाम है लद्दाख। लद्दाख में स्थापित किया जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अमेरिका के टेक्सास शहर में एक दुर्लभ बीमारी मंकी पॉक्स का पहला मरीज अभी देखा गया है, तो ये है पहला स्टेटमेंट। दूसरा है United Nations Environment Programme UNEP ने अभी अनाउंस किया है कि लो कार्बन अर्थ नाम का एक इनिशिएटिव शुरू करने वाले हैं मैसिव अर्थ फाउंडेशन नामक एक ऑर्गेनाइजेशन के सहयोग से। तो इसका आंसर हो जाएगा both one and two correct, C. Israel में दूतावास खोलने वाला पहला गल्फ कंट्री कौन सा बन गया है? तो ये बना है UAE, option number A. Blue Origin जो स्पेस कंपनी है, इसने अभी अपना नया ऑटोमेटेड रॉकेट अभी न्यू शेफर्ड अभी लॉन्च किया और इसमें का जो मतलब कंपनी के मालिक हैं ब्लू ओरिजिन के जेफ बेसोस, और उनके साथ तीन लोग गए थे और उन तीन में से एक बयासी वर्ष के भी व्यक्ति शामिल थे जो कि स्पेस पहुंचने वाले सबसे प्राउड व्यक्ति बन गए हैं। तो जेफ बेसोस गए थे और ये जो रॉकेट है न्यू शेफर्ड रॉकेट सिस्टम, इसको जो टीम जिस इसने इस जो टीम ने इस रॉकेट को डेवलप किया न्यू शेफर्ड रॉकेट को, उस टीम में संजल गावड़े शामिल है। संजल गावड़े महाराष्ट्र की बेटी हैं और उस टीम में शामिल थी जिन्होंने जेफ बेसोस के इस रॉकेट को बनाया न्यू शेफर्ड को। तो ये एक गौरव की बात है हमारे लिए। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. Sanjal Gawde का नाम ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है।
हाल ही में किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी ने भारत का पहला रैपिड इलेक्ट्रॉनिक और एआई बेस्ड कोविड 19 परीक्षण किट विकसित की है? तो इसको विकसित किया है आईआईटी हैदराबाद ने, ऑप्शन नंबर ए। अभी हाल ही में दुबई का गोल्डन वीज़ा किस भारतीय प्लेयर को प्राप्त हुआ है? तो ये मिला है सानिया मिर्जा को, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन को आधिकारिक तौर पर 2032 में होने वाले ओलंपिक का मेजबान घोषित किया गया है, सही है। उसके बाद है कि West Indies cricketer Chris Gayle पहले क्रिकेटर बन गए हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सभी तरह के फॉर्मेट मिलाकर लीग, इंटरनेशनल, नेशनल सब मिलाकर के चौदह हज़ार रन पूरे कर लिए हैं, सही है। और Hyderabad based technology research and development firm Grene Robotics ने इंद्रजाल डेवलप किया, जो कि first India's indigenously developed drone defence dome है। तो इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above. Jammu Kashmir के बार, बारामूला में, जम्मू कश्मीर के बारामूला में किस फायरिंग, इसमें बताना है कि इनमें से एक फायरिंग रेंज का नाम बदल करके एक बॉलीवुड एक्ट्रेस के नाम पर रख दिया है, उस बॉलीवुड एक्ट्रेस का नाम क्या है? तो विद्या बालन के नाम पर ये फायरिंग रेंज का नाम रख दिया गया है आर्मी के द्वारा, option number A. Jeff Bezos जो है अपनी ब्लू ओरिजिन कंपनी द्वारा बनाए गए Shepard rocket, New Shepard rocket से स्पेस में पहुंचे, जो कि एक फुली ऑटोमेटेड रॉकेट था, यानी कि उसको चलाने के लिए किसी पायलट की जरूरत नहीं थी। अभी एक और इसी तरह का वी एस एस यूनिटी नाम का एक रॉकेट, मतलब कह सकते हैं रॉकेट सिस्टम बनाया वर्जिन गैलेक्टिक नामक कंपनी जो है स्पेस की, सर रिचर्ड ब्रैंसन की कंपनी है, वो भी गए थे जेफ बेसोस के थोड़ा पहले, तो दो लोग गए थे, ध्यान रखिएगा। तो इसमें पहला दिया हुआ है कि श्रीसा बांदला जो है ये सेकंड इंडियन ओरिजिन वुमेन बन गई हैं, जो कि स्पेस में गई थी। वैसे तो टेक्निकली तो थर्ड हैं, क्योंकि पहले गई कल्पना चावला, फिर गई सुनीता विलियम्स और फिर ये तीसरी हुई शिरीषा बांदला। लेकिन सिटीजनशिप का यहाँ पर कुछ चक्कर है तो इनको सेकंड ही मानिए आप। और फोर्थ टोटल इंडियन वीमेन जो स्पेस में गई। तो शिरीषा बांदला जो है ये कल्पना चावला, सुनीता विलियम के बाद तीसरी आ, किसी भी तरीके से भारत से संबंध रखने वाली विमेन है जो स्पेस पे गई, ठीक है। और वर्जिन गैलेक्टिक की फ्लाइट जो है वीएसएस यूनिटी जो गई थी, रिचर्ड ब्रांसन इसमें गए थे। तो इसमें इन इसमें जो छह लोग गए थे इसमें शिरीषा बांदला भी शामिल थी। शिरीषा बांदला जो है ये मूल रूप से गुंटूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश से हैं भारत में। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, option number D. अगला क्वेश्चन है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने किस शहर में एक नई वैक्सीन जांच प्रयोगशाला की स्थापना की मंजूरी दे दी है जो उस शहर के राष्ट्रीय पशु जैव प्रौद्योगिकी संस्थान में स्थापित की जाएगी। बेसिकली ये हैदराबाद में स्थापित की जाएगी, ऑप्शन नंबर सी। जून 2021 में रूस के स्टेट ऑपरेटेड परमाणु ऊर्जा निगम रोसोटॉम ने भारत के किस राज्य में स्थित कुडानकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के पांचवें और छठवें परमाणु रिएक्टर पर काम शुरू कर दिया है। आपको बता दिया जाए कि ये कुडानकुलम में, मतलब ये तो ज्योग्राफी बुक्स में भी हमने पढ़ा है, कुडानकुलम का रिएक्टर कहाँ पर है? तमिलनाडु में, और ये एक न्यूक्लियर रिएक्टर है। दरबार मूव प्रथा को बंद कर दिया है। दरबार मूव क्या होता था कि छः छः महीने में राजधानी बदलती थी, ठीक है, और सारी फाइलें जो हैं एक राजधानी से उठा करके ट्रकों में भर भर के दूसरी राजधानी में भेजा जाता था, जिससे वहां पर कार्य संचालित हो, ठीक। तो दरबार मूव प्रथा को महाराजा गुलाब सिंह ने शुरू किया था अठारह सौ बहत्तर में, और फाइनली अब तीस जून 2021 को इसको खत्म कर दिया गया है। आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above.
तो जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेशन के कुल मिलाकर बच जाएंगे 200 करोड़ रुपए हर साल अगर ये दरबार मूव बंद कर देते हैं। अगला सवाल है कि ताज़ा बर्मी अंगूर लैटिको की खेप अभी गुवाहाटी से किस देश में भेजी गई है? तो ये भेजी गई है आपकी दुबई में, ऑप्शन नंबर बी। अभी हाल में किसान सारथी ऐप अश्विनी वैष्णव और एग्रीकल्चर और farmer welfare minister Narendra Singh Tomar ने अभी हाल ही में कब लॉन्च किया? तो इसको लॉन्च किया गया था आईकार की तिरानवेवीं स्थापना दिवस के अवसर पर, जो कि होता है 16 जुलाई 2021 को, ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल में किस राज्य में अगर पेड़ों की व्यावसायिक खेती को बढ़ावा देने के लिए पहल शुरू हुई है? तो अगर ट्रीज को उगाया जा रहा है त्रिपुरा में, ऑप्शन नंबर बी। चीन स्थित बहतन जल विद्युत संयंत्र परियोजना की दो दो इकाई शुरू हो गई है। हमको बताना है किस रिवर पर लोकेटेड है। तो ये लोकेटेड है यांगत्से रिवर पर, जो कि एशिया की सबसे बड़ी रिवर भी है, ऑप्शन नंबर बी। इसमें हमको बताना है जेनेटिकली मॉडिफाइड गोल्डन राइस के कॉमर्शियल प्रोडक्शन को मंजूर करने वाला पहला कंट्री कौन बन गया है? तो ये बना है फिलीपींस। फिलीपींस में हम गोल्डन राइस की कॉमर्शियल प्रोडक्शन की जाएगी आधिकारिक तौर पर। निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा जोगा जोग नाम से अपना खुद का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जाएगा? तो नाम से पता चल रहा है बांग्लादेश ऐसा करने वाला है। व्हाट्सएप को भी रिप्लेस करने जा रहे हैं, कुछ अलापना नाम से वो बना रहे हैं। तो ये देखिएगा दोनों चीज़ें। तेरह जुलाई 2021 को केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने किस पड़ोसी देश के वित्त मंत्री के साथ संयुक्त रूप से भीम यूपीआई कार्यक्रम शुरू किया? तो भीम यूपीआई अब भूटान यूज करेगा, ठीक है। हमारा पहला नियर नेबरिंग कंट्री है जो
ये भीम यूपीआई को यूज़ करने वाला है। वैसे तो मिडिल ईस्ट में नेशंस में बहुत पहले लॉन्च हो चुका है ये 2018 में, लेकिन नियर नेबरिंग कंट्री भारत का पहला ये जो भूटान इसको लॉन्च करेगा भीम यूपीआई को। ये काफ़ी ज़रूरी क्वेश्चन है बीपीएससी के लिए। भारत के जयनगर से मधुबनी डिस्ट्रिक्ट, बिहार के जयनगर से नेपाल के कुर्था के बीच रेलगाड़ी परिचालन का सफल परीक्षण किया गया, ठीक है। और दोनों देशों के बीच चौवन दशमलव पाँच शून्य किलोमीटर लंबा रेलखंड ये रहेगा कुल मिलाकर के पाँच स्टेशन होंगे पूरे चौंतीस किलोमीटर के दायरे में। और ये रेल ट्रैक नेपाल के धनुषा जिले में कुर्था को बिहार के मधुबनी डिस्ट्रिक्ट में जयनगर से जोड़ेगा। सही है ये, ऑल ऑफ the above यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने एक सौ उनहत्तर आर्टिकल के तहत विधान परिषद का सृजन करने के लिए दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दिया है? तो वेस्ट बंगाल में जल्द ही विधान परिषद हमको देखने को मिल सकती है। आंसर, आंसर हो जाएगा इसमें बी। उसके बाद एमलेक्स नाम का एक oxygen rationing system IIT Ropar ने डेवलप किया है। कंट्री का पहला इंडियन हेरिटेज इंस्टीट्यूट या फिर भारतीय विरासत संस्थान नोएडा में स्थापित किया जाएगा। बहुत ज़रूरी फैक्ट यूपी, यूपी पीसीएस के लिए, यूपी के सभी एग्जाम्स के लिए। ओरछा और ग्वालियर जो है यूनेस्को के हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट के तहत चुने गए सिटीज़ हैं। ये हम पहले भी देख चुके हैं, ये सी जी पी सी एस भी इसको पूछ चुका है, लेकिन फिर भी एक बार फिर से इसको रिवाइज कर लेते हैं। आंसर हो जाएगा इसमें डी। आगे हमको बताना है किस भारतीय आईआईटी के शोधकर्ताओं ने सेल्स में कैंसर पैदा करने वाले म्यूटेशंस की जांच करने के लिए एक एआई ड्रिवन मैथमेटिकल मॉडल जो है लॉन्च किया, जिसका नाम एनबी ड्राइवर है। तो एनबी ड्राइवर लॉन्च किया है आईआईटी मद्रास ने, ऑप्शन नंबर सी। भारत की सबसे बड़ी तेल कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन तेल और स्वच्छ ऊर्जा दोनों की बढ़ती हुई मांगों को पूरा करने के लिए देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र कहां पर स्थापित करने वाली है? तो ये स्थापित की जाएगी मथुरा में। काफ़ी ज़रूरी fact R O U P P C S दोनों के लिए, आंसर हो जाएगा डी। इसके बाद नेट्रैक्स के बारे में बात करना है। ये लॉन्गेस्ट हाई स्पीड ट्रैक होगा एशिया में। हाल ही में प्रकाश जावड़ेकर जी ने एशिया के longest high speed test track automobiles के लिए जो होगा इसको आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया लिखा हुआ है। ये गलत है, मध्य प्रदेश के इंदौर में है ये, तो इसमें पहला स्टेटमेंट हो गया गलत। उसके बाद बताना है कि लॉन्गेस्ट हाई स्पीड ट्रैक होगा एशिया में और फिफ्थ लॉन्गेस्ट होगा पूरे वर्ल्ड में। इसको नेशनल ऑटोमोटिव टेस्ट ट्रैक यानी नेट्रैक्स बोला जा रहा है शॉर्ट में, सही है। इसका आंसर हो जाएगा ओनली वन, केवल पहला गलत है, बाकी सही है। तो पहला एशिया का लॉन्गेस्ट हाई स्पीड ट्रैक कहाँ पर जो है उद्घाटन इसका हुआ है? इसका उद्घाटन हुआ है इंदौर में। हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष में जो राइस वो लेकर के गए थे, अभी उसको उगाना शुरू किया है? तो स्पेस राइस या फिर राइज ऑफ हीवन के नाम से चाइना इसको मार्केट कर रहा है। चैंग ई मिशन में ये कुछ चावल लेकर के गए थे और उनका मानना है कि स्पेस के इन्वायरमेंट में और रेडिएशन में चावल में जो म्यूटेशंस आए होंगे वो काफ़ी फ्रूटफुल रहेंगे चावल की अभिनव प्रजाति को उगाने में। तो ये सब प्रयोग चीन ही करता रहता है, ऑप्शन नंबर ए।
ये ध्यान रखिएगा कि जो स्पेस राइस है ये किस मिशन के तहत ले जाया गया था स्पेस में, शैंग ई ई फाइव मिशन पर, शैंग ई ई फाइव मिशन पर जो चावल ले जाया गया था, अब उसको यहाँ पर ला करके उगाया गया है। उसके बाद है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर स्मारक और सांस्कृतिक केंद्र के संबंध में कौन सा गलत है? तो इसमें कोई भी गलत नहीं है, क्योंकि पहला स्टेटमेंट कह रहा है कि रामनाथ कोविंद जी ने इसका उद्घाटन किया और इसका मतलब ये कहाँ पर है, लखनऊ में है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, कोई भी गलत नहीं है। अभी हाल ही में लिवरपूल को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची से बाहर कर दिया गया है। आपको बताना है कि इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस कब मिला था, ये आप हमको कमेंट करके बताइए। 22 जुलाई 2021 को राष्ट्रीय किसान कल्याण कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के कार्यालय का उद्घाटन किसने किया है? ये उद्घाटन किया है नरेंद्र सिंह तोमर जी ने, ऑप्शन नंबर बी। ताइवान की सरकार जल्द ही लिथुआनिया में अपना एक पहला मतलब कह सकते हैं एम्बेसी स्टैब्लिश करेगी, बाकायदा ताइवान कंट्री के नाम से। और ये चाइना को काफ़ी अच्छा नहीं लगा था, ये सब चीज़ें न्यूज़ में आई थी और पूछे जाने की संभावना भी है कि इनमें से किस कंट्री में ताइवान जो है अपना एक इंडिपेंडेंट एम्बेसी ताइवान के नाम से स्टैब्लिश करने वाला है लिथुआनिया में, ठीक। उसके बाद बिहार कृषि विश्वविद्यालय भागलपुर सबौर में जो है इसने किशनगंज जिले का डिजिटल उर्वरता मानचित्र तैयार किया है। बीपीएससी वाले इसको नोट करिएगा जरूर। उसके बाद चाइना ने अभी high speed maglev train launch की है जिसकी स्पीड है 600 kilometre per hour Qingdao Shandong province में। ये अब तक की सबसे फास्टेस्ट रनिंग व्हीकल है अर्थ में। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें option number D, all of the above सारे सही। हाल ही में केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी ने पौधा प्राधिकरण भवन का शिलान्यास रखा है। यह है कहाँ पर? पौधा प्राधिकरण भवन पूसा दिल्ली में इस्टेब्लिश किया गया है। भारत और किस देश के शोधकर्ताओं की एक टीम ने एक नई इमेजिंग टेक्निक विकसित की है? तो नई इमेजिंग टेक्निक विकसित की है फ्रांस ने, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद है कि दिल्ली स्थित पर्यावरण संबंधित एक एनजीओ है टॉक्सिक लिंक, इसने अध्ययन में पाया है कि गंगा में माइक्रोप्लास्टिक प्रोड्यूशन पॉल्यूशन है, ठीक है, माइक्रोप्लास्टिक पॉल्यूशन के ट्रेसेस मिले हैं टॉक्सिक लिंक नामक संस्था को। उसके बाद हिमंत बिस्व शर्मा जो है असम के नए चीफ मिनिस्टर, इन्होंने असम कैटल प्रोटेक्शन बिल 2021 लेजिस्लेटिव असेंबली में पेश किया। इसका आंसर हो जाएगा one and two both correct. Home minister Amit Shah ji ने चेरापूंजी सोहरा में जो है वनीकरण अभियान के संबंध में कुछ योजनाएं अभी वहां पर लॉन्च की हैं। तो green Sohra afforestation campaign Sohra Cherrapunji में इन्होंने लॉन्च किया, सही है। और उसके बाद मेघालय में, उसके बाद मेघालय गवर्नमेंट ये जो कैंपेन है एफॉरेस्टेशन कैंपेन सोहरा का, ये असम राइफल्स के साथ मिलकर के करेगी। उसके बाद greater Sohra water supply scheme भी इन्होंने लॉन्च की थी, तो इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above correct.
15 जुलाई 2021 को प्रधानमंत्री मोदी जी ने किस शहर में जापान की सहायता से निर्मित international cooperation and convention centre, जिसका नाम रुद्राक्ष दिया है, इसको लॉन्च किया है? तो वाराणसी में ऑब्वियसली इसका उद्देश्य हम देख चुके हैं पहले ही एमसीक्यू में।
रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मिनिस्टर नितिन गडकरी जी ने मकरू ब्रिज का उद्घाटन कहाँ पे किया था? मकरू ब्रिज उद्घाटन किया गया है मणिपुर में। उसके बाद केसरिया बुद्धिस्ट स्तूप जो है ये है ईस्ट चंपारण में, ईस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट जो है बिहार में, वहाँ पर है। और इसको कहा जाता है कि ये largest stupa of the world हो सकता है, largest Buddhist stupa of the world. तो ये कहाँ पर है? बिहार में, obviously option number B. East Champaran district का नाम बीपीएससी में पूछ सकते हैं, सिक्सटी सेवेंथ में ध्यान रखिएगा। जुलाई 2021 में यूरोपीय आयोग ने दुनिया का पहला कार्बन बॉर्डर कर प्रस्तावित किया है। ठीक है, कार्बन बॉर्डर टैक्स कुछ इंपोर्ट्स पर ही लगाने के लिए बात कर रहे थे, तो रशिया को ये बात बुरी लगी, ये सब चीज़ें हुई जियोपॉलिटिक्स में, बस इतना ध्यान रखना काफ़ी है। लेह एनटीपीसी की मदद से जल्द ही शून्य कार्बन उत्सर्जन वाला हाइड्रोजन आधारित हरित परिवहन परियोजना को लागू करने वाला देश का पहला शहर बन जाएगा लद्दाख में। सही है ये, ठीक है, ये एनटीपीसी वेबसाइट पर डिटेल लिखी हुई है, लेकिन ये अभी सिर्फ अनाउंस किया गया है, तो ये पहले दो स्टेटमेंट सही। उसके बाद बालिका पंचायत इनिशिएटिव जो है कच्छ डिस्ट्रिक्ट गुजरात में लिया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा D, one two and three both कर, मतलब तीनों करेक्ट। उसके बाद बताना है हमको गुजरात के अहमदाबाद में राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय के नारकोटिक्स और साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस के अनुसंधान विश्लेषण के लिए नवनिर्मित सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का उद्घाटन किसने किया है? ये किया है होम मिनिस्टर ने, अमित शाह ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला स्टेटमेंट है, मतलब अगला क्वेश्चन है, इसमें बताना है कौन सा गलत है। तो पहला है कि जम्मू कश्मीर में सौर वृक्ष और सोलर कार पोर्ट के रूप में एनटीपीसी के पहले सौर प्रतिष्ठान का उद्घाटन किया गया। तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि जैसे हमने ऊपर भी देखा जम्मू कश्मीर में नहीं, ये लद्दाख में इस्टेब्लिश होने वाला है सोलर ट्री और सोलर कार पोर्ट। तो ये पहला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। उसके बाद सेकंड वाला है कि भूटान ने जून 2022 तक बिना लाइसेंस के आलू उत्पाद को मंजूरी, आलू आयात को मंजूरी दी है, सही है ये। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा ओनली वन इनकरेक्ट, सेकंड वाला करेक्ट है। भूटान जून 2022 तक बिना लाइसेंस के आलू आयात करेगा भारत को। किस राज्य में स्थित Kandla I B I G B C green cities platinum rating प्राप्त करके प्राप्त करने वाला सबसे पहले तो पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना है एस ई जेड, और साथ ही साथ भारत का पहला हरित औद्योगिक नगर भी बन गया है। तो ये आपका कांडला कहाँ पर है? गुजरात में, ऑप्शन नंबर बी।
30 जून 2021 को मोदी जी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने देश के कितने राज्यों में सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से भारत नेट के संशोधित कार्यान्वयन रणनीति को लॉन्च किया? तो भारत नेट की जो है संशोधित कार्यान्वयन स्ट्रेटजी के तहत 16 राज्यों में भारत नेट को लॉन्च किया जाना है, ऑप्शन नंबर डी। इनमें से किस राज्य की सरकार ने चुनाव से पहले कृषि उद्यमियों को स्वरोजगार दिलाने के लिए 1000 एग्री जंक्शंस की स्थापना की कार्य योजना को मंजूर किया है? उत्तर प्रदेश जो है 1000 कृषि केंद्र या फिर एग्री एग्री जंक्शंस को लॉन्च करेगा चुनाव से पहले, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किस देश के ऐतिहासिक पैसो डेल प्राडो बुलवार्ड और रेटिरो पार्क को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की लिस्ट में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है स्पेन से, option number C. Uttar Pradesh specific current affair है, सिर्फ उत्तर प्रदेश के छात्रों के लिए रेलिवेंट रहेगा। अयोध्या की चौरासी कोसी परिक्रमा मार्ग को राष्ट्रीय राज राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि नेशनल हाईवे के रूप में घोषित किया है। हालांकि नेशनल हाईवे का नंबर क्या है ये कहीं नहीं लिखा है, ठीक है, आप सर्च करके टाइम वेस्ट मत करिएगा, अभी घोषित नहीं हुआ है कि कौन सा राजमार्ग, लेकिन चौरासी कोसी परिक्रमा को राष्ट्रीय राजमार्ग का दर्जा मिल चुका है, ठीक। चौरासी कोसी परिक्रमा दो सौ पचहत्तर दशमलव तीन पाँच किलोमीटर तक फैला है। इसमें अयोध्या, अंबेडकर नगर, बाराबंकी, बस्ती और गोंडा पांच जिले आते हैं, ठीक है। उसके बाद सरल पेंशन स्कीम अभी एल आई सी ने लॉन्च की है, तो तीनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें डी। भारतीय विज्ञान शिक्षा और अनुसंधान संस्थान कोलकाता ने किस भारतीय औद्योगिक संस्थान के सहयोग से पीजो इलेक्ट्रिक आणविक क्रिस्टल विकसित किए हैं? आईआईटी खड़गपुर के सहयोग से विकसित किया गया है, option number A. Khadi paint के बारे में बात कर चुके हैं पहले ही एग्रीमेंट्स वाले सेक्शन में। इसके ब्रांड एम्बेसडर नितिन गडकरी हैं और इसका जो है अगला स्वचालित निर्माण इकाई कहाँ पर स्टैब्लिश हो रही? जयपुर में। और नया संयंत्र कुमारप्पा राष्ट्रीय हस्तनिर्मित कागज संस्थान जयपुर के परिसर में स्थापित किया जाएगा और ये गाय के गोबर से बनने वाला एक नेचुरल पेंट है, ऑप्शन नंबर डी। सारे स्टेटमेंट सही हैं। हाल ही में दिल्ली और हैदराबाद हवाई अड्डे को ACI Asia Pacific green airport की मान्यता प्राप्त हुई है। असम सरकार ने सर्वे ऑफ इंडिया के स्वामित्व, सर्वे ऑफ इंडिया के साथ स्वामित्व योजना को राज्य में लागू करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर लिए हैं। गुजरात उच्च न्यायालय वर्चुअल मोड के माध्यम से कार्रवाई को सार्वजनिक रूप से देखने की अनुमति देने वाला पहला न्यायालय बन गया है। मतलब आप गुजरात हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग्स बाकायदा यूट्यूब पर देख सकते हैं अगर आप सर्च करेंगे तो। आंसर हो जाएगा इसमें डी। सारे स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, डी। इनमें से किस देश ने अभी कहा है कि वो अपनी तेल प्रमुख की छवि को अब वैश्विक लॉजिस्टिक्स हब के रूप में बदलना चाहते हैं, ठीक है, और इसी के लिए उन्होंने दूसरी राष्ट्रीय एयरलाइन भी शुरू की है। तो ये शुरू की है सऊदी अरब ने, ऑप्शन नंबर ए। मतलब वो खाली एक
तेल के लिए जाने वाले कंट्री के नहीं कहलाना चाहते हैं, अब एक ग्लोबल लॉजिस्टिक हब के रूप में खुद को स्थापित करना चाहते हैं सऊदी अरब। केंद्र सरकार ने भारत में एक विश्व स्तरीय प्रतिभा पूल बनाने के लिए animation, visual effects, gaming, comics के लिए राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है। कौन सा आईआईटी इसमें सहयोग करेगा? तो ये करेगा आईआईटी बॉम्बे। भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद और दिल्ली विश्वविद्यालय ने किस किस विश्वविद्यालय में बंगबंधु चेयर स्थापित करने के लिए समझौता किया है? तो बंगबंधु चेयर स्थापित की जाएगी दिल्ली विश्वविद्यालय में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा सरकार ने राज्य के सभी जिलों में जिला स्तरीय उद्योग और निवेश प्रोत्साहन एजेंसियों की स्थापना करने का निर्णय लिया है। सही। उसके बाद है, हाल ही में सुब्रमण्यम जयशंकर ने जॉर्जिया के दौरे पर गए थे वो, और लिबीसी जो वहाँ की कैपिटल है वहाँ पर एक पार्क में महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण किया था। ठीक है। उसके बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा चीन को मलेरिया मुक्त घोषित किया कर दिया गया है। सही है, आंसर हो जाएगा इसका D, all of the above.